इस धरती पर होने वाली हर घटना का साक्ष्य केवल दृष्टि ही नहीं बल्कि सृष्टि भी है।
दोस्तों आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे Ram Charan सर की एक और सुपरहिट मूवी को। इस फिल्म को जो है 2019 में रिलीज कर दिया गया था। दोस्तों इस फिल्म का नाम है डीबीबी, जो कि इस मूवी को जो है Vinaya Vidheya Rama भी कहा जाता है। दोस्तों आज की इस वीडियो में इस मूवी से जरूर कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट के बारे में हम बतलाएंगे जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। दोस्तों अगर आप इस फिल्म को वॉच करना चाहते हैं तो आप जो है मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं और इस मूवी का लिंक जो है मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फिर भी आपको इसका लिंक जो है नहीं मिलता है तो आप जो है मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं और वहां से इस मूवी का लिंक जो है आप मुझसे मांग सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने इस मूवी के बारे में कुछ अच्छी बातों को बतलाया है और इसके रोमांटिक फैक्ट के बारे में हमने बतलाया है। दोस्तों इस मूवी को 2019 में रिलीज़ किया गया था और इस मूवी के बारे में कुछ ऐसे बातों को बतलाए हैं जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। दोस्तों तो चलिए इस मूवी के बारे में कुछ और भी बातों को हम जानते हैं। Vinaya Vidheya Rama एक 2019 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन फिल्म है जिसे यहीं पे बोयापति श्रीनु द्वारा जो है लिखित और निर्देशित किया गया है और डीबीबी यहीं पे दानिया धारा यहीं पे निर्मित किया गया है और फिल्म ने जो है Ram Charan सर की विवेक ओबराय और यहीं पे कियारा आडवाणी जो है नजर आई हुई है। इसमें जो है संगीत देवी श्री प्रसाद ने दिया हुआ है और फिल्म एक यहीं पे युवक और यहीं पे कोनिदेला राम के इर्द गिर्द घूमती है जो कि अपने यहीं पे परियोजना की जान के यहीं पे खतरा होने के बाद जो है एक यहीं पे तानाशाह को नष्ट करने के लिए यहीं पे निकल पड़ता है। यह फिल्म 11 जनवरी 2019 को जो है रिलीज हुई थी और बॉक्स ऑफिस पे असफल रही थी। दोस्तों ये मूवी असफल होने के बाद भी जो है Ram Charan सर के जो फैन है वो इस मूवी को देखना ही चाहते हैं क्योंकि उन्हें जो है ये मूवी काफ़ी ज़्यादा पसंदीदा है और Ram Charan सर ने जो है इसमें काफ़ी अलग सा किरदार निभाया हुआ है। ये अलग बात है कि मूवी जो है असफल रही है बॉक्स ऑफिस पे, लेकिन लोग जो है इसे काफ़ी ज़्यादा प्यार आज भी करते हैं। डीवीवी दानिया सर ने जो है इस फिल्म को प्रोड्यूस किए हुए जो कि डीवीवी एंटरटेनमेंट के बैनर तले इस फिल्म को बनाया गया है। देवी श्री प्रसाद जो कि एक साउथ इंडियन का बहुत बड़े म्यूजिक डायरेक्टर हैं और ये जो है काफ़ी सारे साउथ इंडियन में जो है म्यूजिक को यानी कि साउथ इंडियन फिल्म में जो है म्यूजिक दिए हुए हैं। इस फिल्म को जो है सत्तर करोड़ के बजट में बनाया गया था और इस मूवी ने दुनिया भर में पंचानवे करोड़ का इनकम किया हुआ है। दोस्तों इस मूवी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आप जो है मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप जो है वहाँ से ले सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और आज की इस वीडियो में Vinaya Vidheya Rama के बारे में कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन देते हैं जो कि आप लोग को बिल्कुल भी नहीं पता होगा। So let's get started. Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बातें करेंगे साउथ इंडियन की एक और सुपरहिट मूवीज के बारे में। दोस्तों ये फिल्म आपको यूट्यूब पे देखने को तो नहीं मिलता है, बट आप इस मूवी को वेबसाइट से देख सकते हैं।
दोस्तों इस फिल्म का नाम है वीबीआर और इस फिल्म को जो vinaya vidheya rama भी कहा जाता है। दोस्तों इस फिल्म को जो है 2019 में ही रिलीज कर दिया गया था और इस मूवी को जो है 70 करोड़ के बजट में बनाया गया था। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इस मूवी के बारे में कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन देंगे जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। रिव्यू करेंगे इस मूवी की कहानी को और इस मूवी के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में हम बातें करेंगे। 11 जनवरी 2019 में इस मूवी को रिलीज कर दिया गया था और इस फिल्म को जो है डीवीवी इंटरटेनमेंट के बैनर के तले इस फिल्म को बनाया गया है। इस फिल्म में आपको जो है Ram Charan sir, Vivek Oberoi and Kiara Advani जो है लीडिंग रोल में नजर आई हुई है। दोस्तों साउथ इंडियन का ये मूवी जो है काफ़ी कमाल का मूवी है और सुपर हिट मूवी है। दोस्तों इसमें Ram Charan सर का जो किरदार है वो काफ़ी एक्शन और इसमें जो काफ़ी एक्शन और काफ़ी ज़्यादा अलग अवतार में इस फिल्म में नजर आए हुए हैं। दोस्तों इस फिल्म को डायरेक्ट किए हुए यहाँ पे बोयापति श्रीनू ने और इस मूवी का कहानी भी उन्होंने ही लिखा हुआ है। डीवीवी दानय्या सर ने इस फिल्म को प्रोड्यूस किए हुए जो कि डीवीवी एंटरटेनमेंट के जो कि डीवीवी एंटरटेनमेंट के जो है मालिक है। दोस्तों इस फिल्म के संगीत जो है देवी श्री प्रसाद सर ने जो है तैयार किए हुए हैं और इस मूवी की वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में हम बात करें 95 करोड़ का इनकम किया हुआ ये मूवी। इस वजह से ये मूवी जो है हिट साबित हुआ है। अगर आप लोग इस फिल्म को वॉच करना चाहते हैं तो आपको ये, ये मूवी हो सकता है कि यूट्यूब पे देखने को ना मिले, बट आप जो है मुझे कमेंट करोगे तो मैं इस मूवी का लिंक जो है आप लोग साथ जो है शेयर कर दूंगा। दोस्तों इस फिल्म को आप जो है अमेजन प्राइम पे या फिर नेटफ्लिक्स पे आसानी से देख सकते हैं। सो फ्रेंड ये मूवी में सो फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं इस मूवी का फुल रिव्यू करूंगा और इस मूवी की कुछ ऐसी रोमांटिक बातों को बतलाऊंगा जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। और उससे पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। दोस्तों आजकल साउथ इंडियन का मूवी जो है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी हासिल कर रहा है और साउथ इंडियन की मूवी का बॉलीवुड का मूवी उतना ज़्यादा नहीं चल पा रहा है नहीं चल पा रहा है। दोस्तों अगर आपका भी फेवरेट है राम, अगर आपका भी एक्टर फेवरेट है Ram Charan सर तो आप जो है मुझे नीचे कमेंट करके बतला सकते हो। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Ram Charan सर के बारे में और इनसे जुड़ी कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट के बारे में जो कि आप लोग को बिल्कुल भी नहीं पता होगा। बट सबसे पहले हम इस मूवी की कहानी को जो है रिव्यू करेंगे और इस मूवी की कहानी के बारे में आप लोगों को काफ़ी रोमांटिक बातों को बतलाएंगे। बट अगर आपको पूरी तरह से मूवी को समझना है तो आपको ये मूवी देखना ही पड़ेगा। फिल्म का जो कहानी है वो है चार बच्चे जो कि एक रेलवे स्टेशन में जो है मैला धोने वाले हैं। एक बच्चे के यहीं पे अपहरण की घटना को जो है देखते हैं और पता चलने पर और पता चलने पर वहां से भाग जाता है। वह जो है आत्महत्या करने का फैसला करते हैं इस डर से कि वह जो है अपहरण करता हो और उन्हें जो है मार नहीं सकती और यहीं पे ट्रेन की ट्रेन की चपेट में आकर जो आत्महत्या करने का प्रयास करते हैं। उसके बाद जो है समय उन्हें जो है पास की पास की झाड़ी में यहीं पे बच्चे के रोने की आवाज़ सुनाई देती है। जैसे ही आवाज़ सुनाई देती है पता चलने पर उन्हें जो है पता चलता है कि बच्चे को यहीं पे चींटियों ने काट बच्चे को यहीं पे चींटियों ने जो है काट लिया है और उसे जो यहीं पे नज़दीकी अस्पताल ले जाते हैं। बच्चे के ठीक होने के बाद जो है वह उसे जो है अपने भाई के रूप में पालने का फैसला करते हैं। उसका नाम जो है उसका नाम जो है राम रखते हैं, जो कि इस फिल्म का जो है राम रामचरण सर का जो है आ, इस फिल्म में जो है आ, इन्होंने इसी किरदार को जो है निभाया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे मैं जिस कहानी को बतला रहा हूँ वो जो है पढ़ के बतला रहा हूँ, तो कहीं कहीं पे मुझे जो है आप लोग को बतलाने में मिस्टेक हो जाता है, क्योंकि स्पेलिंग जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हार्ड है, क्योंकि कोई भी इंसान जो है जब पढ़ के बोलता है और उसे जो है बार बार नहीं पढ़ा होता है तो उससे जो है कहीं ना कहीं मिस्टेक हो जाता है। दोस्तों उसको जो है उस बच्चे को पालने लगता है और यहीं पर जब वो घर पहुँचता है तो उसे जो है पे मारता है और यहीं पे उसे जो है स्कूल भेजता है। अपहरणकर्ता वो जेल से भाग जाते हैं और अपने अप और अपने यहीं पे आवास पर पहुंच जाते हैं। राम और यहीं पे अपहरणकर्ताओं को चाकू मारता है और अपने भाई की जान बचाता है। जब यहीं पे डॉक्टर उससे जो है इसके बारे में पूछता है तो वह उससे जो है अपने चार भाइयों को स्कूल भेजने का अनुरोध करता है। जब Ram Charan सर जो है अपहरणकर्ताओं को चाकू मार देते हैं और अपने भाई की जान बचाते हैं, तो जब डॉक्टर उससे जो है इसके बारे में पूछता है तो वह उससे जो अपने चार भाइयों का स्कूल भेजने का अनुरोध करता है, जबकि वह उनके लिए जो है काम करता है और डॉक्टर फिर उन्हें जो है अपने बच्चों के रूप में जो है पालता है। कहानी एक यहीं पे सुदूर और यहीं पे रेगिस्तान में जहाँ कोनिदेला राम ने कोनिदेला राम ने जो है राजा भाई और यहाँ पे मुन्ना नामक बिहार के एक यहीं पे शक्तिशाली यहीं पे तानाशाह को जो है मार डालता है, केवल यहीं पे जागने के लिए और यह जो है पता लगाने के लिए कि वह जो है एक यहीं पे सपना है और उनके परिवार में चार भाई और यहीं पे चार भाभी और उनके बच्चे भी हैं। उसके बाद भाइयों में से एक यहीं पे भुवन कुमार और यहीं पे मुख्य चुनाव और यहीं पे आयुक्त है और उनके तीन यहीं पे उनके तीन अन्याय भाई उनके जो है अधि उनके जो यहीं पे अधीन और यहीं पे राम की सगाई यहीं पे पप्पी नाम की एक जो है महिला से हो जाती है। पप्पी नाम की एक महिला से जो है यहाँ पे अधिकार और यहाँ पे कार्यकर्ता की बेटी और यहाँ पे सीता से हुई है और एक यहाँ पे स्थानीय अपराधी और यहाँ पे महत्वाकांक्षी और यहाँ पे राजनीतिज्ञ बल्लम और यहाँ पे बलराम भुवन कुमार के काले धन को जो है जब्त यहीं पे काले धन को जब्त करने के बाद जो है उसे यहीं पे रिश्वत देने की कोशिश करते हैं। जब यहीं पे भुवन माना जब यहीं पे भुवन मना कर देता है तो वह उससे जो है यहीं पे धमकाने की कोशिश करता है, जिसके लिए जो है राम उसे यहीं पे मीडिया के सामने बुरी तरह से पीटता है। उसके बाद बलराम के महोनोई और बलराम के जो बहनोई यहीं पे पांडेम पांडेम और यहीं पे परशुराम भुवन को जो है चुनौती देते हैं कि और उससे और उनसे माफ़ी मांगते उनसे माफ़ी मांगने को यहीं पे कहते हैं, जिसके लिए राम उस पर जो है कड़ी मेहनत करते हैं। यह यहीं पे परशुराम को यहीं पे अपमानित करता है और इसलिए वह एक यहीं पे मुठभेड़ में विशेषज्ञ के पास जो है जाता है, जो कि राम के घर यहीं पे पहुंचते हैं।
और उसके यहीं पे पूरे परिवार को यहीं पे बंधक बना लेता है। और राम वहाँ यहीं पे पहुँचता है और यहीं पे परशुराम से माफ़ी मांगता है। केवल बिहार के अपराधियों का सामना करने के लिए यहीं पे तानाशाह और राजा भाई धारा जो है भेजा गया। यहीं पे अपराधियों से लड़ने के बाद जो है उसकी भाभी और यहीं पे गायत्री राम से जो है इसके बारे में पूछती है, जिससे वह यहीं पे फ्लैशबैक का खुलासा करता है। और राजा भाई बिहार में एक यहीं पे स्थानीय तानाशाह है जो कि जिन्होंने मुख्यमंत्री को धमकी दी थी और इसलिए मुख्यमंत्री ने केंद्र सरकार से पूछा और यहीं पे भुवन को बिहार का मुख्य चुनाव आयुक्त किया, आयुक्त और यहीं पे नियुक्त किया और राजा भाई भी बनाया। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम वीवीआर मूवी को रिव्यू कर रहे हैं और इस मूवी के बारे में कुछ ऐसे रोमांटिक फैक्ट के बारे में बतला रहे हैं जो कि आप लोग को बिल्कुल भी नहीं पता होगा। दोस्तों अभी हम इस मूवी की कहानी को रिव्यू कर उसके बाद जो है हम Ram Charan सर के बारे में कुछ ऐसे रोमांटिक तथ्यों को बतलाएंगे जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। जब Ram Charan सर और यहाँ पे तानाशाह से मुठभेड़ में यहाँ पे विशेषज्ञ जो राम के घर पहुंचता है और उसके पूरे परिवार को बंधक बना लेता है। राम वहां पहुंचता है और यहाँ पे परशुराम से माफ़ी मांगता है। केवल बिहार के अपराधियों से मुठभेड़ के लिए जो है तानाशाह राजा भाई द्वारा जो है भेजा गया अपराधियों से लड़ने के बाद जो है उसकी भाभी गायत्री राम से जो इसके बारे में पूछती है, जिससे वह जो है ये पे फ्लैशबैक का खुलासा करता है। राजा भाई बिहार में एक यहीं पे स्थानीय तानाशाह है जिन्होंने मुख्यमंत्री को धमकी दी थी और इसलिए मुख्यमंत्री ने केंद्र सरकार से पूछा और भुवन को बिहार का यहीं पे मुख्य चुनाव आयुक्त और यहीं पे नियुक्त किया। राजा भाई ने भुवन को अपने यहीं पे अधीनस्थियों के साथ जो यहीं पे बंधक बना लिया और जिसके लिए यहीं पे भुवन राम को जो यहीं पे बुलाता है जो कि गुजरात में अपने परिवार और सीता के साथ जो है एक मंदिर में था। जैसे ही राम वापस यहीं पे हवाई अड्डे की यात्रा कर रहा था वह जो है काल प्राप्त करता है और एक यहीं पे पुल पर जो है जाता है और एक यहीं पे ट्रेन के ऊपर यहीं पे कूद के यहीं पे कूद के जाता है जो कि गुजरात से बिहार जा रही है। वह अकेले ही यहीं पे घोड़े पर सवार 300 आदमियों को मारता है और राजा भाई के पास ले जाने के ले जाने के लिए यहीं पे पकड़ लिया जाता है। एक यहीं पे एक लड़ाई, जब एक लड़ाई शुरू होती है तो यहीं पे जिसमें राजा भाई और भुवन को मार देता है और यहीं पे राम राजा भाई को यहीं पे गंभीर रूप से जो है घायल कर देता है, जिससे वह यहीं पे कोमा में चला जाता है। और वर्तमान में गायत्री अपने पति भुवन की मौत से बुरी तरह से यहीं पे सदमे में है। वह जो है राम से उसे भुवन की चिता और यहीं पे बाद में राजा भाई के पास ले जाने का ले जाने के लिए कहती है, जहां वह राजा भाई को राम के साथ जो यहीं पे दंड युद्ध के लिए जो है चुनौती देती है और राम राजा भाई के गुंडे के शरीर के साथ जो है पहुंचते हैं और उसके साथ जो है लड़ाई शुरू करते हैं। वह यहीं पे अंत में राजा भाई की यहीं पे हड्डियों को यहीं पे हड्डियों को यहीं पे तोड़ कर और एक यहीं पे पेड़ से जुड़ एक से एक पेड़ से जुड़ी तलवार से जो है पे अपना सिर काट कर जो है वश में कर लेता है और परिवार फिर से यहीं पे जुड़ जाते हैं और मूवी यहीं पे अंत हो जाता है। दोस्तों इस मूवी का जो शॉर्ट में कहानी थी वो मैंने आप लोगों को बतला दिया है। दोस्तों अगर आपको इससे ज़्यादा जानकारी लेनी है तो आपको ये मूवी ऑफिशियली वॉच करना होगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इस मूवी को रिव्यू कर रहे वी वी आर यानी कि vinaya vidheya rama फिल्म को हम जो है यहाँ पे रिव्यू कर रहे हैं, जिसमें Ram Charan सर आपको लीडिंग रोल में विवेक ओबराय और यहीं पे का, का, यहीं पे काफ़ी आडवाणी मैम जो है इस फिल्म में नजर आई हुई है। दोस्तों यहीं पे इस मूवी को डायरेक्ट किए बोयापति श्रीनू ने और बोयापति श्रीनू ने इस फिल्म का लेखक भी है। दोस्तों डीवीवी दानय्या के बैनर तले इस फिल्म को बनाया गया है। उसके बाद जो है कियारा आडवाणी मैम जो है काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत एंड हॉट एक्ट्रेस हैं। इनके बारे में भी मैं आप लोगों को काफ़ी रोमांटिक बातें जो है बतलाऊंगा। दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर पहली दफ़ा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। दोस्तों यहीं पे द हिंदू की संगीता देवी और यहीं पे डंडू ने लिखा है कि vinaya vidheya rama vinaya vidheya rama एक यहीं पे अनूठी फिल्म है जिससे यहीं पे देखने जरूर जिसे जो है देखने की ज़रूरत है। विशेष रूप से यहीं पे इच्छुक और यहीं पे पटकथा लेखकों और निर्देशकों को यह जानने के लिए जो है यह जानने के लिए फिल्म कैसी नहीं लिखना है और ये जो है कैसे नहीं बनना कैसे नहीं बनाना है। और यहाँ पे पांच सितारे बताते हैं कि बोयापति एक कहानीकार के रूप में खुद की एक यहीं पे फीकी छाया बन जाते हैं। विनय विद्या राम के साथ जो यहीं पे समस्याओं यहीं पे देजा समस्याओं यहीं पे देजा देजाबू और यहीं पे कारक नहीं है, बल्कि यह तथ्य है कि यहीं पे फिल्म निर्माता दर्शकों और यहीं पे सिनेमा ये स्वतंत्र स्वतंत्रता को यहीं पे हल्के में लेता है। इंडिया टुडे ने दिया है कि पाँच में से टू स्टार इस फिल्म को और बताते हैं कि विनय विद्या vinaya vidheya rama की एक एक जो है पे एक जो है पे भावपूर्ण कहानी है जिसे जो है एक मनोरंजक और यहाँ पे व्यावसायिक एक्शन में जो है यहाँ पे बनाया जा सकता था, लेकिन नहीं। और यहाँ पे बोयापति श्रीनू की फिल्म के साथ जो है बड़ी योजनाएं थी और एक यहाँ पे योजना इतनी बड़ी है कि कहानी यहीं पे गुरुत्वाकर्षण गुरुत्वाकर्षण तर्क और यहाँ पे आदि को आदि को यहाँ पे घटा और बताती है कि ऑल और यहाँ पे अन्य the Indian express ने जो है फाइव में से वन स्टार दिया है और जिसने कहा है कि जिसने कहा है कि विनय विद्या राम और यहाँ पे एस्ट्रा यहाँ पे एस्ट्रायड पर जो है पे बाल कृष्णा और एक्शन फिल्म देखने जैसे जो है यहाँ पे अनाड़ी अनारी और ये पे अनुसंधान और ये पटकथाओं और यहाँ पे एक कहानी जो कि एक कहानी जो कि ध्यान देने और योग, ध्यान देने के योग्य है। और यहीं पर सभी और ये पे सभी झगड़ों गीतों और ये पे नृत्यों और यहीं पे नृत्य और यहाँ पे यादृच्छिक और ये पे अनर्यन और यहाँ पे संवादों के बीच खो जाती है। हिंदुस्तान टाइम्स ने पाँच में से 0.5 स्टार दिए और जिसमें कहा गया है कि फिल्म खुद को यहीं पे दिनांकित और यहाँ पे महसूस करती है। यह एक यहीं पे गड़बड़ है कि रामचरण सर की सभी यहीं पे अजीब स्टंट के साथ जो है अपना यहीं पे रास्ता नहीं निकाल सकता है। उसके बाद फर्स्ट पोस्ट ने जो है पाँच में से 1.5 स्टार दिए, जिसमें कहा गया था कि विनय विद्या राम की दुनिया में जो है पे यथार्थवाद का कोई भी स्थान नहीं है। दोस्तों ये मूवी जो है उतना ज़्यादा इनकम तो नहीं किया हुआ है। सत्तर करोड़ के बजट पे इस फिल्म को बनाया गया था और ये मूवी जो है दुनिया भर में सिर्फ जो है पंचानवे करोड़ का ही इनकम किया हुआ है। दोस्तों अब हम आपको बतलाएंगे ये पे कायरा आडवाणी मैम के बारे में, जो कि इस फिल्म की लीडिंग लीडिंग हीरोइन है और इस फिल्म में लीड रोल में नजर आई हुई है। दोस्तों विवेक ओबराय के बाद जो है इन्हीं का नाम आता है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम काफ़ी रोमांटिक बातें करेंगे और यहीं पे आडवाणी के बारे में भी आपको जो काफ़ी बेहतरीन बातों को बतलाएंगे। ये जो है साउथ इंडियन की काफ़ी महंगी एक्टरों में से हैं और इनका नाम जो है फोर्ब्स में भी है जुड़ा हुआ है। दोस्तों अगर आपको ये हीरोइन पसंद आती है तो आप जो है मुझे कमेंट करके बतला सकते हो। तो इनका एक नाम आलिया आडवाणी भी है, जिनका जन्म जो इकतीस जुलाई सन उन्नीस सौ बानवे में हुआ है, जिन्हें जो पे पेशेवर रूप से जो कियारा कहा जाता है, कियारा आडवाणी, और यहीं पे जारा और यहीं पे के नाम से भी जाना जाता है। एक भारतीय अभिनेत्री है जो कि मुख्य रूप से हिंदी फिल्मों में काम करती है। उन्होंने दो यहीं पे तेलुगु फिल्मों में भी काम किया हुआ है और यहीं पे फुगली 2014 में अपनी शुरुआत करने के बाद जो है उन्होंने नीरज पांडे की यहीं पे समीक्षकों और व्यावसायिक रूप से सफल और यहाँ पे स्पोर्ट्स बायोपिक में एम एस धोनी द यहीं पे अनटोल्ड और यहाँ पे स्टोरी 2016 में एक यहीं पे होटल और यहाँ पे मैनेजर और यहाँ पे क्रिकेटर एम एस धोनी की पत्नी साक्षी रावत की जो है वास्तविक जीवन की भूमिका निभाई हुई है। उन्होंने यहाँ पे नेटफ्लिक्स और यहाँ पे एंथोलॉजी फिल्म फिल्म यहीं पे लस्ट और यहाँ पे स्टोरीज 2018 में अपने प्रदर्शन के लिए जो है महत्वपूर्ण प्रशंसा हासिल की थी और उन्होंने तेलुगु राजनीतिक यहीं पे थ्रिलर भारत यहीं पे अन्य नेनू दो हज़ार अठारह की हिंदी रोमांस यहीं पे कबीर सिंह में दिखाई दी थी 2019 में। और हिंदी कॉमेडी यहीं पे गुड न्यूज़ मूवी 2019 में जैसे यहीं पे फिल्मों को जो है अभिनय फिल्मों को अभिनय करके और यहीं पे सफलता हासिल की हुई है। प्रारंभिक जीवन के बारे में अब हम बातें करेंगे, जो कि इनका जीवन पृष्ठभूमि संपादित करे और यहीं पे वहीं पे कियारा कियारा आडवाणी का जन्म जो है सिंधी और हिंदू व्यवसायिक और यहीं पे जगदीप आडवाणी और एक जो है यहीं पे शिक्षक जेनी बीक और यहीं पे जाफरी के घर हुआ था, जिनके पिता यहीं पे लखनऊ के मुस्लिम थे और जिनकी माँ जो है यहीं पे स्कॉटिश और यहीं पे आयरिश यहीं पे पुर्तगाली पुर्तगाली और यहीं पे इस पुर्तगाली और यहाँ पे स्पेनिश वंश की जो यहाँ पे ईसाई थी और उनकी एक यहीं पे बंगाली और यहीं पे गॉडमदर थी और यहीं पे आलिया आडवाणी के रूप में जन्मी थी। उन्होंने 2014 में अपनी पहली फिल्म जो यहीं पे फुगली की यहीं पे रिलीज से पहले अपना पहला नाम जो है बदलकर अपना नाम बदलकर जो यहीं पे कियारा रख लिया। उसने कहा है कि यहीं पे आलियो से कियारा को जो है अपना नाम बदलने के लिए यहीं पे सलमान खान का यहीं पे सुझाव था, क्योंकि आलिया भट्ट जो है उनकी यहीं पे समकालीन थी। 2019 में यहीं पे फिल्म फेयर को दिए गए यहीं पे यहीं पे साक्षात्कार में उन्होंने कहा कि यह नाम फिल्म यहीं पे अनजान अनजान और अनजानी में प्रियंका चोपड़ा के चरित्र कियारा से जो है प्रेरित था, दो की जो कि यहीं पे दो भाई बहनों में बड़े थे और यहीं पे कियारा आडवाणी का एक छोटी भाई और यहीं पे मिशाल है। वह अपने माँ वह अपने मामा और यहीं पे परिवार के माध्यम से कई यहीं पे हस्तियों से भी जुड़ी हुई है। उसके बाद जो है अभिनेता अशोक कुमार और यहीं पे शहीद जाफरी क्रमश उनके सौतेले यहीं पे परदादा और यहीं पे परदादी है, जो कि यहीं पे जबकि मॉडल और यहीं पे शाहीन जाफरी उनकी चाची है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं बीबीआर मूवी को, बीबी बीबीआर मूवी को, जो कि ये मूवी काफ़ी बेहतरीन, इसमें जो है आपको रामचरण सर और कियारा आडवाणी और विवेक ओबराय जो है नजर आए हुए हैं। दोस्तों कियारा आडवाणी के बारे में जो है कुछ ऐसी रोमांटिक बातों को हम बतला रहे हैं जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। दोस्तों हमारे चैनल पे आपको जो है बॉलीवुड एंड टॉलीवुड मूवी का रिव्यू जो है देखने को मिलता है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और हमारे इस चैनल पे आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। दोस्तों आपको बॉलीवुड का हर एक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको इसी चैनल पे देखने को मिलेगा और साथ ही साउथ इंडियन का मूवी मैं आपको इस पे रिव्यू करके देता हूं। कियारा आडवाणी ने यहीं पे कबीर और संदानंद की 2014 की कॉमेडी यहीं पे फुगली के साथ जो है बॉलीवुड में शुरुआत की थी, जिसमें यहीं पे मोहित और यहीं पे मारवा आरफी लंबा और यहीं पे विजेंद्र सिंह और यहीं पे जिमी शेरगिल भी थे। बॉलीवुड हंगामा के तरन आदर्श ने कहा है कि कियारा आडवाणी आपको जो है पूरी तरह से अनजान और यहीं पे अनजान और यहीं पे पकड़ती है और देखने और यहीं पे प्रतीक देखने और यहीं पे प्रतिभा का जो है संयोजन है। उसके बाद जो है डेक्कन क्रॉनिकल के यहीं पे मेहुल एस यहीं पे ठक्कर ने उसने जो है प्रदर्शन को बहुत यहीं पे आकर्षक बताया है और कहा है कि वह बहुत सारे यहीं पे वादे बहुत सारे वादे दिखाती है और इसने जो है बॉक्स ऑफिस पर जो है खराब प्रदर्शन किया हुआ है।
2018 से लेकर 2016 तक में जो है इन्होंने कियारा आडवाणी को नीरज पांडे की sports film S M S Dhoni the यहाँ पे अनटोल्ड स्टोरी और यहाँ पे लोकप्रिय क्रिकेटर एम एस धोनी की यहीं पे अधिकारी बायोपिक में देखा गया था, जो कि भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान थे। जहां यहाँ पे धोनी की भूमिका के लिए जो यहाँ पे सुशांत सिंह राजपूत को चुना गया था, वहीं उन्होंने यहीं पे उनकी पत्नी साक्षी रावत की भूमिका निभाई, जो कि एक होटल मैनेजर थी और साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक। इसने जो है दुनिया भर में 216 करोड़ कमाए और 2016 2017 में उन्होंने यहीं पे अब्बास मस्तान निर्देश अब्बास मस्तान की निर्देशित एक्शन थ्रिलर और ये पे मशीन में जो है पे नवागंतुक और ये पे मुस्तफ़ा, उसके बाद जो मुस्तफ़ा और ये पे वर्मावाल की जो है प्रेम रुचि की भूमिका निभाई। यह बॉक्स ऑफिस पर जो है निराश थी और इसके बाद जो है यहाँ पे कियारा आडवाणी ने जो है नेटफ्लिक्स 2018 की एंथोलॉजिकल एंथोलॉजिकल फिल्म यहीं पे लस्ट और स्टोरीज के साथ जो है ओटीटी की शुरुआत की और जिसमें जो है महिला कामुकता महिला कामुकता और चार खंड शामिल थे और करण जौहर के खंड में उन्होंने एक यहीं पे नबी विवाहित पत्नी की भूमिका निभाई, जिसका पति यहीं पे विक्की कौशल था। विक्की कौशल धारा जो है पे अभिनीत उसके यौन और यहीं पे संतोष को जो है पे पहचानने में विफल रहता है। एनडीटीवी के लिए लिखते हुए यहीं पे राजा सेन ने उन्हें यहीं पे इसने जो है पे सकारात्मक रूप से जो है प्यारी और यहाँ पे पाया और तेलुगु सिनेमा में जो है पे प्रवेश करने के उन्होंने महेश बाबू और यहाँ पे अभिनीत भारत आने भारत यहीं पे आने और नैनू पर जो है पे हस्ताक्षर किए थे, जो कि यहीं पे कोराताला शिवा के एक जो है पे राजनीतिक और यहाँ पे कार्यकर्ता थे, जो कि एक छात्र के बारे में था, जो कि यहीं पे अप्रत्याशित रूप से जो आंध्र प्रदेश का मुख्यमंत्री बन जाते हैं। और इंडिया टुडे की यहीं पे जन्नी के जन्नी के ने कहा कि वह जो है अपने यहीं पे संक्षिप्त और भूमिका में चमकती है, लेकिन उन्होंने कहा कि उनका एक चरित्र एक यहीं पे आंख एक आंख और ये पे कैंडी से अधिक था, जो कि कहानी में कोई भी उद्देश्य नहीं जोड़ता है। और फिल्म ने दुनिया भर में 225 करोड़ से ज़्यादा की कमाई की है और जिसने जो यह तेलुगु सिनेमा की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई थी। सितंबर 2018 में यो यो हनी सिंह द्वारा जो है गाया गया यहाँ पे उर्वशी नामक एक संगीत वीडियो जारी किया गया था, जिसमें उनके और यहाँ पे शाहिद कपूर जो है नजर आए हुए थे। उसके बाद कियारा आडवाणी ने जो है 2019 में वर्तमान संपादित करे और बोयापति श्रीनु की तेलुगु एक्शन ड्रामा और vinaya vidheya rama आडवाणी के 2019 की पहली रिलीज थी। द हिंदू के लिए एक यहीं पे तीखी और समीक्षक में जो यहीं पे संगीत देवी डंडू ने लिखा है कि यह कियारा आडवाणी की यहीं पे गलती नहीं है कि वह जो यहीं पे हाथापाई में जो यहीं पे खोई हुई दिखती है और ये पे कियारा आडवाणी यहीं पे अभिषेक वर्मन की पीरियड ड्रामा और यहीं पे कलंक में जो है एक विशेष उपस्थिति के साथ जो है हिंदी सिनेमा में लौट आई थी। इकतीस उनकी जो है अगली यहीं पे उपस्थिति शाहिद कपूर के साथ जो है संदीप यहीं पे संदीप वंगा की यहीं पे रोमांटिक ड्रामा कबीर सिंह में थी। उसके बाद जो है वंगा की 2017 की तेलुगु फिल्म अर्जुन रेड्डी का एक यहीं पे रूपांतरण या जो है कपूर धारा निभाए गए यहीं पे टाइटेनिक जो है चरित्र के बारे में है, जो कि आत्मा यहीं पे विनाशकारी और यहीं पे रास्ते पर जो है जाते हैं और यहीं पे कियारा आडवाणी धारा निभाई गई अपने प्रेमी के बाद जो है एक यहीं पे शराबी और यहीं पे सर्जन बन जाता है, जिसकी और यहीं पे शादी कर लेता है। और आलोचकों ने फिल्म में यहीं पे क्षत्रिय और यहीं पे द्वेष और यहीं पे विषाक्त और यहीं पे पुरुष विषाक्त और यहीं पे पुरुषत्व के चरित्र यहीं पे चित्रण के यहीं पे प्रति और यहीं पे नकारात्मक प्रतिक्रिया व्यक्त की हुई है। उस वर्ष उनकी यहीं पे अंतिम भूमिका राज और यहीं पे मेहता की कॉमेडी फिल्म यहीं पे गुड न्यूज में थी, जिसमें यहीं पे लगभग जिसमें लगभग दो दो यहीं पे जोड़े इन्हीं यहीं पे बीट्रो और यहीं पे फर्टिलाइजेशन के साथ जो थे। उसके बाद जो है पे चौंतीस मिनट के लिए जो है फिल्म की समीक्षा करते हुए ये पे अदिता और ये पे झुंझुनवाला ने उन्हें जो है पे भगवान से डरने वाली और यहीं पे गर्भवती माँ के रूप में प्यारी पाया था। उसके बाद कबीर सिंह और यहीं पे गुड न्यूज़ दोनों ही साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली हिंदी फिल्मों में शुमार है। सन 2020 में कियारा आडवाणी ने यहीं पे यौन उत्पी यौन और यहीं पे उत्पीड़न के बारे में नेटफ्लिक्स और यहीं पे थ्रिलर फिल्म यहीं पे गिल्टी में अभिनय किया था। The Indian express की एकता और यहीं पे मालिक ने फिल्म को जो है यहीं पे खोया हुआ एक्टर खोया हुआ कहा था। उसके बाद इस फिल्म को जो है पब्लिक ने जो है यहीं पे खोया हुआ और अवसर माना और कहा कि कियारा आडवाणी के चरित्र को यहीं पे अत्याचार यहीं पे और अत्याचार और यहीं पे कलात्मक यहीं पे रचनात्मक प्रकारों में घटा दिया गया था। उसके बाद जबकि हिंदुस्तान टाइम्स के यहीं पे रोहन और नाहर ने लिखा है कि कियारा कियारा और यहीं पे उद्धार यहीं पे करती है और यहीं पे अविश्वसनीय नाम के यहीं पे रूप में एक यहीं पे बिल्कुल इलेक्ट्रिक और यहीं पे प्रदर्शन एक यहीं पे उग्र कॉलेज छात्र फैज के लिए जो है पे प्यार के साथ जो है उसी वर्ष के दौरान जो है उन्हें यहीं पे तमिल फिल्म कंचना की रीमेक में हॉरर कॉमेडी लक्ष्मी में अक्षय कुमार की पत्नी के रूप में देखा गया था। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जो है सिनेमा घरों के बजाय लक्ष्मी को जो है पे सीधे और यहाँ पे ऑनलाइन रिलीज़ किया गया था। इसे जो है पे मिश्रित समीक्षाएं मिली हुई है। उसके बाद जो है पे अबीर और ये पे सेन गुप्ता के निर्देशन में बनी पहली फिल्म इंदू और यहाँ पे इंदू की जवानी 2020 सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली पहली बॉलीवुड फिल्मों में से एक है। और यहाँ पे महामारी के कारण जो है पे ऑक्यूपेसी और यहीं पे गाइडलाइन के बीच जो है कियारा आडवाणी को यहीं पे गाजियाबाद की एक लड़की के रूप में दिखाया गया था, जिसे यहीं पे डेटिंग और ये ऐप्स के प्यार डेटिंग और ऐप्स में जो है प्यार मिलता है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कियारा आडवाणी के बारे में कुछ ऐसी रोमांटिक बातों को बतला रहे हैं जो कि आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं पता होगा। दोस्तों इनके बारे में मैंने छोटी सी जो है जानकारी दे रहा हूँ, जो कि इनका मूवी का we are movie को मैं रिव्यू कर रहा हूँ। विदय जो कि vinaya vidheya movie का जो vinaya vidheya rama movie को जो है मैं रिव्यू कर रहा हूं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप जो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। उसके बाद कियारा आडवाणी का जो है अंतिम बातें मैं आप लोग को बतला और उसके बाद जो है Ram Charan सर के बारे में यहाँ से हम आप लोग को बतलाएंगे। आगामी परियोजना संपादित करें जो कि धर्मा प्रोडक्शन का अगला प्रोडक्शन 2021 की एक्शन वार फिल्म यहीं पे शेर शाह जो कि सेना और यहाँ पे अधिकारी विक्रम बात्रा और सिद्धार्थ मल्होत्रा द्वारा अभिनीत के जीवन पर जो है आधारित है और ये पे कियारा आडवाणी को उनके मंगेतर के रूप में चित्रित करता है। पूरी तरह से पूरा हो गया है और यहाँ पे उन्होंने अनीस बाजमी की 2007 की प्रतिस ये पे प्रतिष्ठित और यहाँ पे अलौकिक कॉमेडी भूल भुलैया के यहाँ पे स्टैंड अलोन और यहाँ पे सिक्वल में कार्तिक आर्यन के साथ जो है मुख्य भूमिका निभाने के लिए भी यहाँ पे प्रीति प्रतिबद्ध किया गया है। और इसके यहीं पे अतिरिक्त यहीं पे कियारा आडवाणी धर्मा प्रोडक्शन और यहीं पे मेहता के साथ रोमांटिक कॉमेडी फिल्म यहीं पे जुग जुग जियो के लिए फिर से यहीं पे जुट रहे हैं, जहां उन्हें जो यहीं पे वरुण धवन के साथ जो है जोड़ा गया है और उन्हें जो यहीं पे यहीं पे शशांक खेतना शशांक खेतान द्वारा जो है निर्देशित धर्मा प्रोडक्शन की एक्शन कॉमेडी फिल्म मिस्टर लेले में जो है पे विक्की कौशल और यहाँ पे भूमि भूमि और पेडनेकर के साथ जो है मुख्य भूमिका निभाने के लिए भी यहीं पे साइन किया गया है। दोस्तों इस वीडियो में जो है कियारा आडवाणी के बारे में मैंने काफ़ी रोमांटिक बातों को बतलाया है। दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो आप जो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इस वीडियो में vinaya vidheya rama movie को जो है रामा फिल्म को रिव्यू कर रहे हैं, जिसमें जो है आपको Ram Charan सर, विवेक ओबराय और कियारा आडवाणी जो है नजर आई हुई है। दोस्तों यहीं पे यहीं पे बोयापति श्रीनु सर ने जो है इस फिल्म को डायरेक्ट किए हुए हैं और डीवीवी दानिया डीवीवी दानिया सर ने इस फिल्म को जो है प्रोड्यूस किए हुए हैं, जो कि डीवीवी एंटरटेनमेंट के बैनर तले इस फिल्म को बनाया गया है। दोस्तों इस फिल्म की म्यूजिक को देवी श्री प्रसाद ने जो है तैयार किए हुए, जो कि एक बहुत बड़े म्यूजिक डायरेक्टर है। दोस्तों अब चलिए हम जानते हैं यहीं पे कियारा आडवाणी के बारे में हमने जान लिया है, Ram Charan सर के बारे में कुछ रोमांटिक बातों को हम जानते हैं। दोस्तों Ram Charan सर के बारे में मैंने काफ़ी चीज़ें जो है बतलाया हुआ है पहले से ही, बट एक बार दोबारा से मैं Ram Charan सर के बारे में कुछ बातें आप लोग बतलाता हूँ। इनका जन्म जो है यहीं पे 27 मार्च उन्नीस सौ पचासी में हुआ था, जो कि आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। इनके पिता का नाम है चिरंजीवी, जो कि इनके पिता है और उनके बारे में मैंने आप लोगों को कई सारे वीडियो में बतलाया हुआ है। दोस्तों बस जब भी जिस मूवी को मैं रिव्यू करता हूं और उस मूवी के स्टार कास्ट के बारे में आप लोगों को जरूर बतलाता हूँ। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं वीवीआर मूवी को, जो कि 2019 में रिलीज किया गया था। Vinaya Vidheya Rama फिल्म को जो है vinaya vidheya rama movie को हम रिव्यू कर रहे हैं और अभी हम बातें कर रहे हैं स्टार कास्ट के बारे में। रामचरण सर के बारे में कुछ ऐसी रोमांटिक बातों को हम बतला रहे हैं जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे, जो कि ये अभिनेता चिरंजीवी के बेटे हैं और चरण ने जो है सफल एक्शन फिल्म चिरुथा में जो है पाया था। 2007 से अपनी जो है शुरुआत की, जिसके लिए उन्होंने यहाँ पे सर्वश्रेष्ठ पुरुष पदार्पण दक्षिण के लिए यहाँ पे फिल्म फेयर और यहाँ पे पुरस्कार जीता हुआ है। वह एस एस राजा मौली की यहाँ पे फंटासी एक्शन फिल्म और यहाँ पे मगधीरा 2009 के यहाँ पे आठ प्रमुखता से बढ़े और यहाँ पे जिसने जो है यहाँ पे सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म होने का रिकॉर्ड बनाया था। उन्होंने इसी फिल्म के लिए जो है पे कई पुरस्कार जीते हुए हैं, जिसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार तेलुगु भी शामिल है। रामचरण ने जो है व्यावसायिक रूप से सफल फिल्मों में जैसे कि यहाँ पे रक्षा 2012 में हुई थी, नायक 2013 में, उसके बाद जो है यवड्डू मूवी 2014, ध्रुव मूवी 2016 और यहाँ पे रंगास्त्रम मूवी 2018 के साथ जो यहाँ पे खुद को एक प्रमुख तेलुगु फिल्म अभिनेता के रूप में स्थापित किया हुआ है। 2018 में इनका एक और मूवी आया था, उसके साथ जो है खुद को प्रमुख तेलुगु फिल्म अभिनेता के रूप में स्थापित किया, जो कि बाद में उनकी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी। रंगास्त्रम में अपने प्रदर्शन के लिए आलोचकों की प्रशंसा प्राप्त करते हुए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ यहीं पे अभिनेता तेलुगु के लिए अपना दूसरा फिल्म फेयर पुरस्कार जीता। सन 2016 में रामचरण सर ने जो है अपना खुद का प्रोडक्शन हाउस जो यहाँ पे कोनिडेला प्रोडक्शन कंपनी की स्थापना की और अपने यहीं पे फिल्मी करियर से परे वह जो है पोलो टीम और हैदराबाद पोलो और यहीं पे राइडिंग क्लब के जो है पे मालिक है और यहीं पे क्षेत्रीय और यहीं पे एयरलाइन सेवा और यहीं पे टूर जेट के जो यहीं पे सह मालिक भी हैं। उसके बाद प्रारंभिक जीवन और यहीं पे पृष्ठभूमि संपादित करें, जो कि रामचरण सर का जन्म मद्रास अब चेन्नई में तेलुगु फिल्म अभिनेता चिरंजीवी और उनकी पत्नी सुरेखा के घर 27 मार्च उन्नीस सौ पचासी को हुआ था। उसकी दो बहनें हैं, वह जो है अल्लू और यहीं पे रामलिंगैया के पोते हैं और यहीं पे नागेंद्र बाबू, पवन कल्याण और अल्लू अरविंद के यहीं पे भतीजे हैं। वह अल्लू अर्जुन, वरुण तेज, भाई धर्म तेज और यहाँ पे अल्लू यहाँ पे श्रीश निहारिका, यहाँ पे कोनिडेला और पंजा यहाँ पे पांजा वैष्णव तेज के चचेरे भाई है और उनके यहाँ पे पादमा पादमा शेषाद्री बाला यहाँ पे भवन चेन्नई, भवन चेन्नई यहाँ पे रायलेंस स्कूल यहाँ पे लॉर्डेल और यहाँ पे हैदराबाद की बल्कि स्कूली यहाँ पे बेगमटे और यहाँ पे सेंट में मैरी कॉलेज हैदराबाद में जो है शिक्षा प्राप्त किए हुए हैं। फिल्म, फिल्मी करियर के बारे में अब हम बातें करेंगे।
सन 2007 में Ram Charan सर ने जो यहीं पे चिरुथा में जो है प्रमुख अभिनेता के रूप में अपनी शुरुआत की थी, जिसे जो है पुरी जगन्नाथ द्वारा जो है निर्देशित किया गया था। और एक सौ अठहत्तर यहीं पे प्रत्यक्ष और यहीं पे केंद्रों और यहीं पे 15 अन्य स्थानांतरित केंद्रों में जो है 15 दिन पूरे किए गए। और यहीं पे यहीं पे स्पष्टीकरण की जो है पे आवश्यकता फिल्म ने जो है चालीस प्रत्यक्ष चालीस प्रत्यक्ष केंद्रों और यहीं पे स्पष्टीकरण की जरूरत में जो है 100 दिन पूरे किए थे और उन्होंने अपनी पिता की यहीं पे हत्यारे को मारने की कोशिश कर रहे हैं। एक पूर्व यहीं पे अपराधी Ram Charan की भूमिका निभाई है। रदीफ डॉट कॉम ने कहा है कि उनके प्रदर्शन की प्रशंसा करते हुए कहा कि Ram Charan यहीं पे काफ़ी यहीं पे आशाजनक है और नृत्य और यहीं पे एक्शन प्रमुख यहीं पे प्रति प्रमुख प्रतीत होते हैं। वह जो है डांस नंबरों में काफ़ी यहीं पे सुंदर वह जो है संवाद के माध्यम से अपने स्टार पिता के यहीं पे किसी भी यहीं पे प्रोत और यहीं पे संदर्भ से जो है संदर्भ से जो यहीं पे स्पष्ट रहते हैं। यह किसी भी यहीं पे विशेष यहीं पे तरीके या यहीं पे शैली को जो है यहीं पे अपनाना और फिल्में जो यहीं पे कन के फिल्में उनके प्रदर्शन ने जो है उन्हें फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ यहीं पे दक्षिणा और यहीं पे नवोदित पुरस्कार और यहीं पे नंदी स्पेशल जूरी अवार्ड जो है दिलाया गया है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं Ram Charan सर की मूवी विदय विदय vinaya Vidheya Rama फिल्म को रिव्यू कर रहे हैं, जिसे जो है 2019 में रिलीज किया गया था। दोस्तों अभी हम इनके बारे में, इनके रियल लाइफ के बारे में हम बतला रहे हैं, इनके लाइफ में कौन कौन सा मूवी हिट हुआ है और कौन कौन सा मूवी जो है फ्लॉप हुआ है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को आप लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल पे पहली दफ़ा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। दोस्तों मैं जो है अपने इस चैनल पे South Indian and Bollywood movie का रिव्यू जो है करता रहता हूँ। दोस्तों यहाँ पे Ram Charan सर के बारे में कुछ ऐसी अनसुनी बातों को बतला रहा हूँ जो कि आप लोग इससे पहले कभी नहीं सुने होंगे। 2009 की फिल्म यहीं पे आ, फिल्म जो है मगधीरा की रिलीज के बाद जो है उनकी दूसरी फिल्म चरण उसकी उनकी दूसरी फिल्म चरण ने खुद को जो है टॉलीवुड के अग्रणी और यहीं पे मानकालीन अभिनेताओं में से एक के रूप में स्थापित किया। फिल्म जिसमें जो है उन्होंने दोहरी भूमिकाएं निभाई और एस एस राजामौली द्वारा निर्देशित थी और यहीं पे Ram Charan के प्रदर्शन को समीक्षकों द्वारा सराहा गया था। The times of India ने जो है लिखा है कि Ram Charan एक यहीं पे बहादुर सैनिक के रूप में लौटता है और यहीं पे जीवन से बड़ी भूमिका में जो है पे आसानी से जान फूंक देते हैं। वह अपने यहीं पे घुड़सवारी और नृत्य कौशल को जो है पूर्णता के साथ जो है प्रदर्शित करना है। और इंडिया ग्लिज ने यहीं पे टिप्पणी की है कि Ram Charan ने एक यहीं पे परिपक्व और यहीं पे प्रदर्शन के साथ जो है आए और यहीं पे उन्होंने फिल्म को बहुत अच्छी तरह से जो है निभाया है और उनके यहीं पे दोनों पात्रों के साथ जो है यहीं पे न्याय दिया गया है।
और उन्होंने कई यहीं पे जगहों पर अपने पिता की याद दिला दी और फिल्म को सर्वश्रेष्ठ के लिए जो है फिल्म फेयर पुरस्कार सहित जो अच्छा फिल्म फेयर पुरस्कार मिले हुए हैं। अभिनेता Ram Charan के यहीं पे अभिनेता Ram Charan के लिए तेलुगु और नंदी स्पेशल जूरी अवार्ड भी मिला हुआ है। और Ram Charan सर ने जो है 2010 में यहीं पे बोम रीलू और यहीं पे भास्कर की यहीं पे अरेंज में ऑस्ट्रेलिया में रहने वाले एक यहीं पे एनआरआई की राम के रूप में अभिनय किया हुआ है। इंडिया ग्लिज ने यहीं पे लिखा है कि Ram Charan सर ने जो है पूरी फिल्म में एक यहीं पे उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है और उनकी जो पे पोशाक, मेकअप और यहाँ पे ड्रेसिंग स्टाइल और यहीं पे एक्सेसरीज और यहाँ पे बॉडी बॉडी लैंग्वेज दर्शकों को जो है एक यहीं पे शहरी व्यक्ति का जो है पे एक नया एहसास देती है। उन्होंने एक्शन सहित जो यहीं पे सीफी और यहाँ पे विभागों में बहुत यहीं पे सुधार दिया हुआ है और नृत्य, संवाद और यहीं पे मॉडुलन और यहीं पे शरीर की भाषा जो है उनकी अगली फिल्म जो है यहीं पे रचना थी, जिसका जो है निर्देशन संपादन नंदी ने जो है किया हुआ था। उन्होंने एक यहीं पे जुआरी बैटिंग राज की भूमिका निभाई, जो कि इंडिया ग्लिज ने लिखा है कि वह चीरू और ये पे नेस की चमक को जो है पे पह चमक को जो यहीं पे पहले की तुलना में अधिक दिखता है और चाहे वह उसका यहीं पे बैरीटोन हो यहीं पे आचरण हो, वह जो है वास्तव में एक यहीं पे मेगा स्टार है और एक यहीं पे मजबूत स्क्रिप्ट की मदद से जो है वह यहीं पे बहुत बेहतर हो सकता था। यह फिल्म जो है 5 अप्रैल 2012 को जो है रिलीज हुई थी और इससे जो है व्यावसायिक रूप से सफल और ये पे घोषित भी किया गया था। 2013 में अपनी फिल्म यहीं पे जंजीर के प्रचार के दौरान जो है प्रियंका चोपड़ा ने साथ यहीं पे Ram Charan के 2013 में उनकी पहली रिलीज बीबी विनायक धारा जो है निर्देशित थी और नायक थी, जिसमें जो है उन्होंने एक और दोहरी भूमिकाएं निभाई। The times of India ने यहीं पे लिखा है कि Ram Charan सर ने जो है बहुत अच्छा काम किया हुआ है, हालांकि दोनों पात्रों के बीच जो है कोई भी यहीं पे भिन्नता नहीं दिखाई गई है। यह मूवी जो है सकारात्मक आलोचनात्मक प्रशंसक के लिए जो है खुला और एक व्यावसायिक सफलता बन गई थी। Ram Charan सर ने जो है बॉलीवुड में अपनी शुरुआत प्रियंका चोपड़ा के साथ जो है जंजीर में की, जो कि सन उन्नीस सौ तिहत्तर, सन उन्नीस सौ तिहत्तर में इसी नाम की फिल्म की रीमेक थी और उन्होंने एसीपी विजय खन्ना की भूमिका निभाई, जो कि अपने माता पिता के हत्यारे से बदला लेने की कसम खाते हैं। Ram Charan सर ने पार्श्व गायक के रूप में अपनी शुरुआत मुंबई के हीरो और गीत के साथ की थी, जिसे जो है ये पे चिरंतन भट्ट ने जंजीर के तेलुगु संस्करण और ये पे तूफान एल्बम पर जो है पे संगीतबद्ध किया हुआ है।
उसके बाद यहीं पे वामसी और पोडीपल्ली धारा निर्देशित अपनी अगली तेलुगु फिल्म वेडू 2014 में उन्होंने दो यहीं पे किरदार निभाए हैं। एक यहीं पे जिसमें दूसरे का चेहरा यहीं पे परते पार किया है और गलत पहचान के कारण जो यहीं पे अंडर वर्ल्ड गिरोह का जो यहीं पे लक्ष्य बन जाते हैं। उसके बाद यहीं पे बेंगलोर मिरर ने जो है लिखा है कि रामचरण सर के लिए यहीं पे वेडू और बॉक्स यहीं पे बॉक्स ऑफिस पर जो यहीं पे तूफान यहीं पे तूफान के हिट होने के यहीं पे बाद अपनी यहाँ पे स्थिति और यहाँ पे स्थापित करने के लिए जो यहाँ पे वह सकता है। उसके बाद यहीं पे चरित्र के दो और यहाँ पे रंग है और वह जो यहाँ पे विधा वह जो यहाँ पे विविधता लाने की पूरी कोशिश भी करते हैं। उसके बाद वह ऐसे नृत्य करता है जैसे कि यहाँ पे कल नहीं है और यहाँ पे कोरियोग्राफी है। देखने के लिए एक यहाँ पे खुशी और सीफी ने लिखा है कि उनकी पिछली फिल्मों नायक और यहाँ पे तूफान की तुलना में रामचरण सर ने जो है यहाँ काफ़ी अच्छा काम किया हुआ है। उनका अभिनय गहन दृश्यों और यहीं पे एक्शन एपिसोड में प्रभावित है और अपने दर्शकों को जो है पे अपने दर्शकों को संतुष्ट करने के लिए उन्होंने स्वतंत्रता गीत में भी यहीं पे कुछ अच्छे यहीं पे कदम उठाए हैं। उसी वर्ष उनकी यहीं पे अगली रिलीज पारिवारिक यहीं पे ड्रामा यहीं पे गोविंद दुधु और यहीं पे यहीं पे अंधारी अंधारी देले थी, जिसमें जो है फिल्म को आलोचकों से ज़्यादातर यहीं पे सकारात्मक यहीं पे समीक्षाएँ मिली हुई है और बॉक्स ऑफिस पर जो है 40 करोड़ से अधिक की कमाई की है। 2019 में इक्यावन करोड़ या यूएसए में 7.2 मिलियन के बराबर की कमाई की हुई है। उनकी अगली फिल्म जो है ब्रूस ली थी, जहां उन्होंने एक यहीं पे स्टंट मैन की भूमिका निभाई जो कि यहीं पे हाथापाई में शामिल हो जाता है। यह अपने यहीं पे कमज़ोर वर्णन और यहीं पे हास्य के कारण जो यहीं पे सफल नहीं रही थी। उनकी अगली फिल्म यहीं पे ध्रुव 2016 में, जिसमें जो है उन्होंने एक यहीं पे आईपीएस अधिकारी के रूप में भूमिका निभाई। एक व्यवसायिक यहीं पे सफलता है और टाइम्स ऑफ इंडिया ने लिखा है कि रामचरण सर अपने यहीं पे सबसे हिट और दिखते हैं और एक अभिनेता के रूप में रामचरण सर यहीं पे सिर्फी दृश्यों को जो है पे प्रभावित जो है करते हैं, जिसमें यहीं पे उच्च और यहीं पे भावना की यहीं पे आवश्यकता होती है और उन दृश्यों के लिए यहीं पे जहाँ उन्होंने यहीं पे नायक के रूप में यहीं पे ऊंचा किया जाना था, वह अपने प्रशंसकों को जो है निराश नहीं करेंगे। 2018 में वह जो यहीं पे सुकुमार के निर्देशन में बनी यहीं पे रंगास्थलम में दिखाई दिए थे और यहीं पे अधीर और यहीं पे चिट्ठी बाबू के रूप में उनके प्रदर्शन के लिए उन्हें जो यहाँ पे विशेष रूप से प्रशंसाएं मिली हुई है। यह फिल्म एक बड़ी व्यवसायिक सफलता बन गई है और उस वर्ष की सबसे अधिक कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म बन गई है। 2019 में उन्होंने बोयापति श्रीनु धारा जो है पे निर्देशित एक्शन फिल्म Vinaya Vidheya Rama में जो है पे कियारा आडवाणी और विवेक ओबरॉय के साथ जो है अभिनय किया हुआ है। बॉक्स ऑफिस पर फिल्म जो है विफलता के परिणाम स्वरूप से Ram Charan ने अपने ही पे प्रशंसकों की एक खुली माफी मांगी और उन्होंने अपने यहीं पे स्टूडियो में यहीं पे कोनिडेला प्रोडक्शन कंपनी के तहत जो है अपने पिता चिरंजीवी की एक सौ पचासवीं फिल्म कैदी नंबर कैदी नंबर एक सौ पचास दो हज़ार सत्रह और यहीं पे सईरा यहीं पे नरसिम्हा रेड्डी 2019 का निर्माण किया हुआ है। जनवरी 2021 तक यहीं पे Ram Charan सर को जो है पे आगामी फिल्मों का जो है यहीं पे हिस्सा है वह एस एस राजा मौली के निर्देशन में बनी फिल्म यहीं पे ट्रिपल आर 2021 में अल्लू यहीं पे अल्लूरी और यहीं पे सीता अल्लूरी सीताराम राजू की भूमिका निभा रहे हैं और जिसमें एन टी रामराव जूनियर है और वह जो है यहीं पे कोराताला शिवाधारा जो है निर्देशित और यहीं पे चिरंजीवी स्टारर और यहीं पे आचार्य मूवी 2021 में भी एक एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। उसके बाद जो है यहीं पे जिसे जो है वह यहीं पे मैटिनी एंटरटेनमेंट के साथ जो है निर्माण निर्माण भी कर रहे हैं और उन्हें दिल अराजू की श्री वेंकटेश्वर की यहीं पे क्रिएशंस के निर्माता के तहत जो है पे निर्देशित एस यहीं पे शंकर के साथ जो है सहयोग करने के लिए भी हस्ताक्षर किए हुए हैं। दोस्तों अब हम बातें करेंगे इस फिल्म की म्यूजिक के बारे में जो कि देवी श्री प्रसाद ने जो है देवी श्री प्रसाद सर ने जो है तैयार किए हुए हैं, जो कि बहुत बड़े म्यूजिक कंपनी के मालिक है और काफ़ी ज़्यादा साउथ इंडियन की फिल्मों में इन्होंने जो है म्यूजिक तैयार किए हुए हैं। इनकी करियर के बारे में अब हम बातें करेंगे, जहां पे इनका करियर स्टार्ट होता है सन उन्नीस सौ निन्यानवे और दो हज़ार एक से। इनकी करियर की शुरुआत और यहीं पे सफलता संपादित करें। अपने पहले संगीत एल्बम डांस और यहीं पे पार्टी में उन्होंने अनुभवी गायक और यहीं पे ए सी पी बाला सुब्रमण्यम के बेटे और यहीं पे ए सी पी Ram Charan के साथ जो है सहयोग किया था। इसके बाद उन्होंने सन उन्नीस सौ निन्यानवे की तेलुगु फिल्म देवी के स्कोर और यहीं पे साउंड डायरेक्ट की रचना की थी। इसी प्रकार उनतीस साल की उम्र में एक यहीं पे फिल्म संगीतकार के रूप में अपनी शुरुआत की थी। उन्होंने फिल्म के लिए यहीं पे साउंड डायरेक्ट के तमिल संस्करण की भी यहीं पे रचना की। यह तुरंत हिट हो गया था। देवी श्री प्रसाद ने सन उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद देवी ने एक बार जो है फिल्म कोडी और यहीं पे रामकृष्णा के साथ जो है फिल्म नबू दुथु और यहीं पे बत कालीरा 2001 के लिए सहयोग किया था और देवी ने उसी वर्ष फिल्म यहीं पे अंदन यहीं पे अंदम के लिए जो है एल्बम के साथ जो है अपनी सफलता हासिल की थी। फिल्म ने निर्देशक श्रीनू और यहीं पे वैतला के साथ जो उनके पहले सहयोग को चिन्हित किया था। उन्होंने प्रेमांते एमी टांटे गीत लिखा है और गाया है और एक यहीं पे अन्य गीत और यहीं पे मोनालिसा के लिए अपनी आवाज़ दी हुई है। यहीं पे आइडियल ब्रेन डॉट कॉम ने कहा है कि फिल्म का यहीं पे संगीत अच्छा है, हालांकि कुछ गाने और यहीं पे बैक स्ट्रीट और बाइक यहीं पे बायज के काम में जो है बाइक बायज के काम से प्रेरित है और यहाँ पे बैकग्राउंड म्यूजिक यहाँ पे प्रभावशाली है जो कि देवी श्री प्रसाद को एक पुरनकालिक एक पुरनकालिक प्रेम कहानी के साथ जो है काम करने का मौका मिला हुआ है, जिसमें अच्छे संगीत की यहीं पे गुंजाइश है। और यह जो है उनका पहला यहीं पे बंदा और सफल फिल्म एल्बम है। और उसी वर्ष उन्होंने यहीं पे एक तमिल फिल्म और बद्री के लिए जो है फिल्म स्कोर तैयार किया हुआ है। यह तमिल संगीत उद्योग में जो है उनकी शुरुआत का प्रतीक था। उसके बाद 2002 से लेकर 2005 तक जो है राइज टू और पे प्रमुखता संपादित करें। सन 2002 में उनके पास जो है पे पांच एल्बम रिलीज हुए और इन यहीं पे फिल्मों के साउंड डायरेक्ट एल्बम जो है पे कालू सुकोवलानी और यहीं पे मनम यहीं पे मनम गुड्डू और यहीं पे सुन सोनथम उसी समय के सबसे बड़े यहीं पे चार्टर बास्टर बन गए थे। फिल्म में यहीं पे समीक्षकों और व्यावसायिक रूप से जो है सफल रही थी और यहीं पे डीएसपी धारा संगीत रचना ने भी फिल्मों की यहीं पे सफलता में यहीं पे योगदान दिया था। फिल्म और यहीं पे सोनाथम और यहीं पे मन मंगुडू को वर्ष की यहीं पे संगीतमय हिट फिल्मों के रूप में माना गया था और इन एल्बमों के अधिकांश गीतों को यहीं पे व्यापक रूप से सराहा गया था। उसके बाद जो है मन मगुडू और यहीं पे समीक्षक के लिए एक आलोचकों लेख ने के कहा गया था, देवी श्री प्रसाद यहीं पे कहा संगीत उत्कृष्ट है और यहाँ तक कि पृष्ठभूमि स्कोर भी बहुत अच्छा है। गीतों के चित्रण ने जो है पे मन मधुगुड्डू मन मधु यहीं पे मनम घुड्डू के यहीं पे ऑडियो और यहीं पे ऊंचा ऑडियो यहीं पे ऑडियो को ऊंचा कर दिया और उसी वर्ष देवी श्री प्रसाद संगीत की रचना की। एक यहीं पे देशभक्ति फिल्म यहीं पे खटगाम और यहीं पे टाइम्स ऑफ इंडिया के जो है कृष्णा प्रसाद और यहीं पे चिगुरुपति ने लिखा है कि देवी श्री प्रसाद धारा जो है रचित और यहीं पे मेमे इंडिया मेमे इंडियंस और यहीं पे व्यंग और यहीं पे हास्य के संकेत के साथ जो यहीं पे भारतीय यहीं पे भारतीयों के बीच जो यहीं पे वास्तविक यहीं पे दृष्टिकोण और यहीं पे एकता को जो है दर्शाता है और यहीं पे सुमंगली धारा जो है गाया गया है। उसके बाद जो है नुब्बू नुब्बू एक और सबसे ज़्यादा एक और सबसे बड़ा है और एल्बम की हिट और उसी समय तक जो है देवी तेलुगु सिनेमा और यहीं पे तेलुगु संगीत में सबसे अधिक का सबसे अधिक मांग वाली संगीतकारों में सबसे अधिक मांग वाली संगीतकारों में से एक बन गई थी। उसके बाद ये उसके बाद यद्यपि फिल्म वर्ष 2004 में रिलीज हुई थी। इसका यहीं पे साउंड डायरेक्ट एल्बम जो है 18 सितंबर 18 दिसंबर 2003 को आदित्य यहीं पे म्यूजिक के माध्यम से यहीं पे अन्नपूर्ण स्टूडियो और यहीं पे हैदराबाद में फिल्म के ऑडियो लॉन्च और यहीं पे इवेंट में जारी किया गया था। यह निर्माता एस एस राजू के साथ जो है उनका यहीं पे दूसरा सहयोग है, जिन्होंने उन्हें जो है सन उन्नीस सौ निन्यानवे में देवी के माध्यम से फिल्म और यहीं पे उद्योग में पेश किया हुआ है। और देवी अपने भाई और यहीं पे गंधम और यहीं पे सफार को जो है एल्बम के नीति गुल्ला नीति गुल्ला गीत से जो है संगीत उद्योगों में पेश किया और फिल्म जो है बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त हिट रही हिट रही थी और साउंड डायरेक्टर ने जो उन्हें तीन पुरस्कार भी दिया हुआ है। सन 2004 के बाद उन्होंने यहीं पे उसका जो इसका साउंड डायरेक्ट एल्बम जो है 18 दिसंबर 2003 को जो आदित्य म्यूजिक के साथ और माध्यम से जो है फिल्म के ऑडियो लॉन्च और यहीं पे अन्नपूर्णा स्टूडियो और यहीं पे हैदराबाद में जारी किया गया था। उसके बाद यह निर्माता एस एस राजू के साथ जो यहीं पे उनका दूसरा सहयोग था, जिन्होंने उन्नीस सौ निन्यानवे में देवी के माध्यम से फिल्म उद्योग में जो है पेश किया। देवी ने अपने भाई और यहीं पे गंधन और यहीं पे सागर को एल्बम के नीति गुल्ला गीतों से जो है पे संगीत उद्योग में पेश किया था। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर जो है जबरदस्त हिट रही थी और साउंड डायरेक्ट ने उन्हें जो है पे तीन पुरस्कार भी दिलाए थे, जिनमें से यहीं पे संतोष और यहीं पे सर्वश्रेष्ठ यहीं पे संगीत निर्देशक और यहीं पे सिनेमा और यहीं पे पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ संगीत की यहीं पे निर्देशक और यहीं पे सर्वश्रेष्ठ यहीं पे संगीत निर्देशक के लिए जो है फिल्म फेयर पुरस्कार भी तेलुगु शामिल है। एक यहीं पे अचो एक यहीं पे आलोचनात्मक ने जो है पे वर्णन किया है कि उन्होंने फिल्म को जो है एक यहीं पे आदर्श यहीं पे ध्वनि की और यहीं पे अपने यहीं पे पूर्व और अपने भावनापूर्ण और यहीं पे मधुर और यहीं पे रोमांटिक संगीत से यहीं पे दर्शकों को पर यहीं पे दर्शकों पर जो यहीं पे गहरा यहीं पे प्रभाव डाला हुआ है। उन्होंने अपनी अगली यहीं पे बड़ी हिट आर्य 2004 में अपनी रोमांटिक संगीत और यहीं पे शैली को जो है जारी रखा हुआ है। देवी श्री प्रसाद ने अपना पहला सहयोग यहीं पे सुकुमार के साथ जो है सुकुमार के साथ किया है, जो कि उनके नियमित सहयोग सहयोगी थे। और यहीं पे आ अंत्य और यहीं पे अमलापुरम गीत को जो यहीं पे तेलुगु राज्यों तेलुगु तेलुगु राज्यों और यहाँ पे भारत के अन्य हिस्सों में यहाँ पे व्यापक और यहाँ पे लोकप्रियता मिली हुई है। The times of India के एक यहाँ पे आलोचनात्मक धारा जो है छः और यहाँ पे ट्रैक को अब तक का सर्वश्रेष्ठ यहाँ पे माना गया है। अब तक का सबसे ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ जो है यहीं पे माना जाता है। उसके बाद इंडिया ग्लेज ने एक यहीं पे अन्य आलोचकों ने उद्धात किया है कि जिस व्यक्ति को सभी यश के साथ जो है दूर जाना चाहिए वह जो है संगीतकार देवी श्री प्रसाद है। वह जो है गीतों में अपने यहीं पे प्रदर्श यहीं पे प्र अपने प्रेरणादायक और यहीं पे सर्वश्रेष्ठ पर जो है और यहीं पे पूर्ण रिकॉर्डिंग में वह यहीं पे गर्मी की यहीं पे गर्मी में एक जो है शांत रस के रूप में यहीं पे यहीं पे सुखदायक है और यहीं पे गाने यहीं पे नुवंते और यहीं पे तकादिमी थोम अल्लू अर्जुन का नृत्य अधिक वजन और यहीं पे जोड़ता है। उसके बाद फिल्माई गई लव और ये फिल्म के छह यहीं पे नंबरों में से एक है और उसी वर्ष यहीं पे डीएसपी ने उसी वक्त यहीं पे डीएसपी ने दो गीतों और यहीं पे चैला चैला छैला और में अपनी यहीं पे पहली यहीं पे ऑन स्क्रीन उपस्थिति दर्ज की थी। यहीं पे संदेह संदेह पोडू और यहीं पे फिल्म शंकर दादा, यहीं पे एम बी बी एस और यहीं पे चिरंजीवी के साथ जो है अगले वर्ष उन्होंने यहीं पे वर्षम और यहीं पे मजहगाई, यहीं पे मजहाई के यहीं पे तमिल रीमेक के एल्बम की रचना की थी। देवी के साथ जो यहीं पे 2005 में तेलुगु और तमिल दोनों में यहीं पे ग्यारह और यहीं पे एल्बम रिलीज हुए थे, जो कि अब तक के एक ही वर्ष में जो है रिलीज की गई थी सबसे अधिक यहीं पे संख्या है। 21 दिसंबर 2004 को रिलीज हुई थी यहीं पे नुबोस्ता नुबोस्तानतते और यहीं पे ननोदंदता ने यहीं पे साउंड डायरेक्ट एल्बम ने यहीं पे डीएसपी को भारत के यहीं पे विपुल संगीतकारों में से एक बना दिया था। अपने संगीतिक करियर में जो है पे पहली बार देवी श्री प्रसाद ने उन्नीस सौ इक्यावन की फिल्म जो है यहीं पे उत्पादन यहीं पे उत, उत्थला और भैरवी के लिए जो है पे घंटा यहीं पे घंटा साला धारा गाए गए यहीं पे एक गीत प्रेमा और यहीं पे कोसमाई और यहीं पे बोलालो को जो है पे रिमिक्स किया गया है। यहीं पे आइडियल ब्रेन डॉट कॉम के एक यहीं पे समीक्षक ने महसूस किया है कि यहीं पे डीएसपी का यहीं पे सबसे अच्छा परिणाम था और उन्होंने यहीं पे उद्धार किया है कि जब यहीं पे आप यहीं पे स्टीरियो पर जो यहीं पे सुनते हो तो गाने बहुत अच्छे नहीं लगते हैं, लेकिन यहीं पे परिस्थितियों के बीच यहीं पे स्क्रीन पर यहीं पे कैप्चर होने कैप्चर होने पर वह जो है पूरी तरह से अलग होते हैं। फिल्म में गाने सबसे अच्छे हैं, री और यहीं पे रिकॉर्डिंग और यहीं पे बैकग्राउंड स्कोर बहुत यहीं पे बढ़िया है और इन गीतों में यहीं पे लय और यहीं पे मस्ती भावनाओं का उभार है और यहीं पे जुनून है। इसी फिल्म के गीत और कहानी यहीं पे वर्णन का एक यहीं पे हिस्सा है। उन्होंने एक्शन फिल्मों एक्शन फिल्मों और यहीं पे भाद्रा बनी और यहीं पे आरू के लिए फिल्म स्कोर और यहीं पे साउंड डायरेक्ट की रचना की हुई है, जिसे जो है अच्छा मिला हुआ है सफलता। देवी श्री प्रसाद और यहीं पे तमिल में अपनी जो है सफलता हासिल की हुई है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बीवीआर मूवी को रिव्यू कर रहे विद्या यहीं पे आ, उसके बाद जो है इस फिल्म के बारे में कुछ ऐसी रोमांटिक बातों को हम बतला रहे हैं जो कि आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं पता होगा। Vinaya Vidheya Rama फिल्म को हम रिव्यू कर रहे हैं और अभी हम बातें कर रहे हैं देवी श्री प्रसाद सर के बारे में, जो कि एक बहुत बड़ी म्यूजिक कंपनी के मालिक है और काफ़ी बेहतरीन फिल्मों में इन्होंने जो है म्यूजिक दिया हुआ है। दोस्तों अगर आपको इनके बारे में कुछ और जानकारी लेना है तो आप जो है मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं और मैं इनके बारे में आप लोग को और भी अच्छी जानकारी जो है दे सकता हूँ। दोस्तों अगर आपको इस फिल्म को देखना है तो आप जो इस मूवी को यूट्यूब पे तो देख सकते हैं। इस फिल्म का लिंक जो है मैं अपने डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, आप जो है वहाँ से इस मूवी को आसानी से देख सकते हो।
दोस्तों देवी श्री प्रसाद सर के बारे में कुछ बातें बतला के मैं जो है वापस इस मूवीज़ की तरफ चलूँगा और उसके बाद जो है मैं आप लोगों से इस वीडियो से विदा ले लूँगा। सन 2006 में उनकी अगली रिलीज यहीं पे सिफी रोमांटिक और फिल्में थी, जो कि इनमें से यहीं पे आने वाली उम्र की फिल्म और यहीं पे बोमा रिलू और सबसे बड़ी हिट रही थी। फिल्म के संगीत को यहीं पे समीक्षकों से सकारात्मक प्रतिक्रियाएं मिली हुई है और यहीं पे अपुडो और यहीं पे इपुडो नामक यहीं पे थपन्नी और यहीं पे बोमन्नी गेस्टे वर्ष की यहीं पे चार्टर बास्टर बने थे। इंडिया ग्लेज के एक यहीं पे आलोचक ने कहा है कि यहीं पे बोमनी और यहीं पे गिसिस थे एक यहीं पे विचित्र और यहीं पे काफ़ी लोकप्रियता शुरुआत की हुई है। कुछ यहीं पे ऐसा जो कि देवी श्री प्रसाद ने कहा है कि यहीं पे दिनों और यहीं पे शायद ही यहीं पे कभी किया हो। इसे यहीं पे सुनने के बाद जो है आप यहीं पे चाहेंगे कि वह बार बार कुछ यहीं पे ऐसा ही करने की कोशिश कर रहे हैं। उनका यहीं पे वाद और यंत्र विशेष रूप से जो यहीं पे बाइलिंग और यहाँ पे पहनावा एक जो है शब्द में यहीं पे शानदार है और फिल्म की यहीं पे विषय का यहीं पे फिल्म का विषय और यहाँ पे वायलिन और यहाँ पे गायन बहुत यहीं पे सुंदर है। एल्बम में एक यहीं पे अच्छा है और यह जो है वर्ष के सबसे अधिक कमाई करने वाले तेलुगु संगीत एल्बमों में से एक बन गया है। भारतीय गाने को यहीं पे संग्रह ने जो है दर्शकों के लिए यहीं पे फीड और यहीं पे गुड साउंड डायरेक्ट की यहीं पे सिफारिश की हुई है और देवी श्री प्रसाद पहली बार जो पे पूर्णाना यहाँ पे पूर्णानी के लिए एक यहीं पे क्लासिक और यहाँ पे पारंपरिक यहीं पे शैली के संगीत एल्बम की रचना की हुई है। उसके बाद जो है देवी श्री प्रसाद ने ट्रैक भारत और यहीं पे वेद मूंगा ने जो है पे डीएसपी को अपनी शास्त्रीय प्रतिभा को भी यहीं पे साबित करने में जो पे मदद की हुई है। यह एक यहीं पे सदाबहार चार्ट बास्टर थी और यहीं पे चित्रा और यहीं पे डीएसपी और श्री वेरना और यहीं पे चार्मी धारा की एक सबसे बेहतरीन कार्यों के रूप में भी पहचानी और यह पहचानी जाती है। और टाइम्स ऑफ इंडिया को संगीत की टाइम्स ऑफ इंडिया ने यहीं पे संगीत और निर्देशक की छह और सर्वश्रेष्ठ यहीं पे रचनाएं शीर्ष से यहीं पे एक और यहीं पे लेख लिखने वाले एक यहीं पे आलोचक में यहीं पे आनंद और यहीं पे कालू, आनंद कालू सुको वालिन और यहीं पे मन मधुडु वर्षना और यहीं पे नुवोस्तंते और यहीं पे ननो दंतता ने और यहीं पे आर्य फिल्मों के साउंड डायरेक्ट शामिल थे। इन सभी इन सभी कार्यों ने उन्हें और यहीं पे अधिक प्रशंसा जीतने के लिए प्रेरित किया हुआ है। 2007 में डीएसपी धारा संगीत रचना के साथ जो है चार फिल्मों में रिलीज की गई थी। सीफी फिल्म और एक्शन कॉमेडी फिल्में थी और यहीं पे डीएसपी के संगीत को यहीं पे समीक्षकों और दर्शकों से अच्छी समीक्षाएं मिली हुई है। उन्होंने प्रभु देवा धारा निर्देशित फिल्म यहीं पे शंकर दादा जिंदाबाद के गीत यहीं पे गुड मॉर्निंग और हैदराबाद में यहीं पे चिरंजीवी के साथ जो है अपनी दूसरी यहीं पे ऑन स्क्रीन ऑन स्क्रीन यहीं पे उपस्थिति दर्ज की हुई है। यह फिल्म उनकी पहले बनी फिल्म यहीं पे शंकर दादा और यहीं पे एम बी बी एस की यहीं पे अगली कड़ी है और अगले साल देवी ने फिल्म यहीं पे संगमा फिल्म संगमा के स्कोर और यहीं पे साउंड डायरेक्ट की रचना करने के यहीं पे कॉर्नर में शुरुआत की हुई है। उसके बाद यहीं पे त्रिविक्रम और यहीं पे श्रीनिवास धारा जो है निर्देशित यहीं पे यहीं पे जलसा साल की यहीं पे सबसे बड़ी हिट थी और इसे जो उनतीस फरवरी दो हज़ार आठ को लॉन्च किया गया था और साउंड डायरेक्ट के बीच जो है यहीं पे अगैलो और यहीं पे थ्रीन टंडे और यहीं पे माई हॉट यहीं पे इज और यहीं पे बीटिंग लोकप्रिय थे। एक यहीं पे आलोचक ने फिल्म में देवी के संगीत का यहीं पे श्रेय यहीं पे जोशीला युवा और यहीं पे अविश्वसनीय रूप से मज़ेदार भरा यहीं पे कमल और यहीं पे अभिनीत एक्शन थ्रिलर फिल्म जो यहीं पे द यहीं पे दशा दशावतारण के लिए जो है पे देवी ने अगली बार जो है फिल्म स्कोर बनाया हुआ है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं देवी श्री प्रसाद की म्यूजिक को और इस फिल्म के बारे में भी हम बता रहे हैं जो कि रामचरण सर का दो हज़ार उन्नीस में मूवी रिलीज हुआ था। इस फिल्म का शॉर्ट में डीवीवी डीवीवी नाम है, लेकिन इस फिल्म को जो है vinaya vidheya rama कहा जाता है। दोस्तों vinaya vidheya rama Movie जो है दो हज़ार उन्नीस में रिलीज किया गया था और अभी हम बातें कर रहे थे इस फिल्म के बारे में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने काफ़ी अच्छी रोमांटिक बातें बतलाया हुआ है इस मूवी से जुड़ी। दोस्तों इस फिल्म को रिलीज किए हुए जो है आज से एक साल पहले ही रिलीज कर दिया गया था। ग्यारह जनवरी दो हज़ार उन्नीस में इस मूवी को रिलीज किया गया था, जब अभी जो है लॉकडाउन का कुछ भी यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं था और दो हज़ार बीस से जो है लॉकडाउन लगा दिया गया था। इस फिल्म को डायरेक्ट किए हुए बोयापति श्रीनू सर ने और इस फिल्म को जो है इन्होंने ही लिखा हुआ है। साथ ही प्रोड्यूसर के बारे में हम बात करें डीवीवी दानिया सर ने इस फिल्म को प्रोड्यूस किए हुए है, जो कि DVV entertainment DVV entertainment company के बैनर तले इस फिल्म को बनाया गया है। इस फिल्म को तेलुगु और हिंदी, मलयालम और कन्नड़ भाषा में भी डब किया गया है। स्टार कास्ट में आपको जो है कई सारे एक्टर देखने को मिलते हैं, जैसे कि रामचरण सर जो कि यहीं पे कोनिडेला के किरदार इन्होंने इस फिल्म में निभाए हुए हैं। विवेक ओबराय जो कि राजा भाई मुन्ना का किरदार इन्होंने इस फिल्म में निभाया हुआ है। कायरा यहीं पे कियारा आडवाणी जो कि सीता पापा का किरदार इन्होंने इस फिल्म में निभाई हुई है। प्रशांत एस यहीं पे किंडेला और यहीं पे भुवन कुमार का किरदार इन्होंने इस फिल्म में निभाया हुआ है। उसके बाद स्नेहा जो है यहीं पे गायत्री देवी का किरदार इन्होंने निभाया हुआ है। आर्यन राजेश जो यहीं पे दो एन यहीं पे ब्रदर यानी शेखर का किरदार इन्होंने निभाया हुआ है। उसके बाद जो पे मधुमती और यहीं पे रवि वर्मा, उसके बाद जो है प्रवीणा, उसके बाद जो है मधुनंदा, उसके बाद जो है हमाजा, जो कि इसमें कई सारे स्टार कास्ट आपको देखने को मिलते हैं।
इस फिल्म के गाने को जो है देवी श्री प्रसाद सर ने जो है तैयार किए हुए हैं, जो कि मैंने उनके बारे में आप लोगों को जो है काफ़ी अच्छी रोमांटिक बातों को बतलाया है। दोस्तों अब हम बातें करेंगे विवेक ओबराय सर के बारे में, जो कि इन्होंने इस फिल्म में काम किया हुआ है। तो चलिए अब हम यहाँ से विवेक ओबराय सर के बारे में कुछ नई बातों को हम जानते हैं। इसमें रिलीज किया गया था vinaya vidheya rama फिल्म को जो है vinaya vidheya rama Movie को हम रिव्यू कर रहे हैं और अभी हम बातें कर रहे हैं स्टार कास्ट के बारे में। रामचरण सर के बारे में कुछ ऐसी रोमांटिक बातों को हम बतला रहे हैं जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे, जो कि ये अभिनेता चिरंजीवी के बेटे हैं और चरण ने जो है सफल एक्शन फिल्म चिरुथा में जो है पाया था। 2007 से अपनी जो है शुरुआत की, जिसके लिए उन्होंने यहाँ पे सर्वश्रेष्ठ पुरुष पदार्पण दक्षिण के लिए यहाँ पे फिल्म फेयर और यहाँ पे पुरस्कार जीता हुआ है। वह एस एस राजा मौली की यहाँ पे फंटासी एक्शन फिल्म और यहाँ पे मगधीरा 2009 के यहाँ पे आठ प्रमुखता से बड़े और यहाँ पे जिसने जो है यहाँ पे सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म होने का रिकॉर्ड बनाया था। उन्होंने इसी फिल्म के लिए जो है पे कई पुरस्कार जीते हुए हैं, जिसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार तेलुगु भी शामिल है। रामचरण ने जो है व्यावसायिक रूप से सफल फिल्मों में जैसे कि यहाँ पे रक्षा 2012 में हुई थी, नायक 2013 में, उसके बाद जो है यवड्डू मूवी 2014, ध्रुव मूवी 2016 और यहाँ पे रंगास्त्रम मूवी 2018 के साथ जो यहाँ पे खुद को एक प्रमुख तेलुगु फिल्म अभिनेता के रूप में स्थापित किया हुआ है। 2018 में इनका एक और मूवी आया था, उसके साथ जो है खुद को प्रमुख तेलुगु फिल्म अभिनेता के रूप में स्थापित किया, जो कि बाद में उनकी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी। रंगास्त्रम में अपने प्रदर्शन के लिए आलोचकों की प्रशंसा प्राप्त करते हुए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ यहीं पे अभिनेता तेलुगु के लिए अपना दूसरा फिल्म फेयर पुरस्कार जीता। सन 2016 में रामचरण सर ने जो है अपना खुद का प्रोडक्शन हाउस जो यहाँ पे कोनिडेला प्रोडक्शन कंपनी की स्थापना की और अपने यहाँ पे फिल्मी करियर से परे वह जो है पोलो टीम और हैदराबाद पोलो और यहीं पे राइडिंग क्लब के जो है पे मालिक है और यहीं पे क्षेत्रीय और यहीं पे एयरलाइन सेवा और यहीं पे टूर जेट के जो यहीं पे सह मालिक भी हैं। उसके बाद प्रारंभिक जीवन और यहीं पे पृष्ठभूमि संपादित करें, जो कि रामचरण सर का जन्म मद्रास अब चेन्नई में तेलुगु फिल्म अभिनेता चिरंजीवी और उनकी पत्नी सुरेखा के घर 27 मार्च उन्नीस सौ पचासी को हुआ था। उसकी दो बहनें हैं, वह जो है अल्लू और यहीं पे रामलिंगैया के पोते हैं और यहीं पे नागेंद्र बाबू, पवन कल्याण और अल्लू अरविंद के यहीं पे भतीजे हैं। वह अल्लू अर्जुन, वरुण तेज, भाई धर्म तेज और यहीं पे अल्लू यहीं पे श्रीश निहारिका, यहीं पे कोनिडेला और पंजा यहीं पे पांजा वैष्णव तेज के चचेरे भाई है और उनके यहीं पे पादमा पादमा शेषाद्री बाला यहीं पे भवन चेन्नई, भवन चेन्नई यहीं पे रायलेंस स्कूल यहीं पे लॉर्डेल और यहीं पे हैदराबाद की बल्कि स्कूली यहीं पे बेगमटे और यहीं पे सेंट में मैरी कॉलेज हैदराबाद में जो है शिक्षा प्राप्त किए हुए हैं। फिल्म, फिल्मी करियर के बारे में अब हम बातें करेंगे।
सन 2007 में रामचरण सर ने जो यहीं पे चिरुठा में जो है प्रमुख अभिनेता के रूप में अपनी शुरुआत की थी, जिसे जो है पूरी जगन्नाथ धारा जो है निर्देशित किया गया था। और एक सौ अठहत्तर यहीं पे प्रत्यक्ष और यहीं पे केंद्रों और यहीं पे 15 अन्य स्थानांतरित केंद्रों में जो है 15 दिन पूरे किए गए। और यहीं पे यहीं पे स्पष्टीकरण की जो है पे आवश्यकता फिल्म ने जो है चालीस प्रत्यक्ष चालीस प्रत्यक्ष केंद्रों और यहीं पे स्पष्टीकरण की जरूरत में जो है 100 दिन पूरे किए थे। और उन्होंने अपनी पिता की यहीं पे हत्यारे को मारने की कोशिश कर रहे हैं। एक पूर्व यहीं पे अपराधी रामचरण की भूमिका निभाई है। रदीफ डॉट कॉम ने कहा है कि उनके प्रदर्शन की प्रशंसा करते हुए कहा कि रामचरण यहीं पे काफ़ी यहीं पे आशाजनक है और नृत्य और यहीं पे एक्शन प्रमुख यहीं पे प्रति प्रमुख प्रतीत होते हैं। वह जो है डांस नंबरों में काफ़ी यहीं पे सुंदर वह जो है संवाद के माध्यम से अपने स्टार पिता के यहीं पे किसी भी यहीं पे प्रोत और यहीं पे संदर्भ से जो है संदर्भ से जो यहीं पे स्पष्ट रहते हैं। यह किसी भी यहीं पे विशेष यहीं पे तरीके या यहीं पे शैली को जो है यहीं पे अपनाना और फिल्में जो यहीं पे कन के फिल्में उनके प्रदर्शन ने जो है उन्हें फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ यहीं पे दक्षिणा और यहीं पे नवोदित पुरस्कार और यहीं पे नंदी स्पेशल जूरी अवार्ड जो है दिलाया गया है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं रामचरण सर की मूवी विदय विदय vinaya vidheya rama फिल्म को रिव्यू कर रहे हैं, जिसे जो है 2019 में रिलीज किया गया था। दोस्तों अभी हम इनके बारे में, इनके रियल लाइफ के बारे में हम बतला रहे हैं, इनके लाइफ में कौन कौन सा मूवी हिट हुआ है और कौन कौन सा मूवी जो है फ्लॉप हुआ है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल पे पहली दफ़ा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। दोस्तों मैं जो है अपने इस चैनल पे South Indian and Bollywood movie का रिव्यू जो है करता रहता हूँ। दोस्तों यहाँ पे रामचरण सर के बारे में कुछ ऐसी अनसुनी बातों को बतला रहा हूँ जो कि आप लोग इससे पहले कभी नहीं सुने होंगे। 2009 की फिल्म यहीं पे आ, फिल्म जो है मगधीरा की रिलीज के बाद जो है उनकी दूसरी फिल्म चरण उसकी उनकी दूसरी फिल्म चरण ने खुद को जो है टॉलीवुड के अग्रणी और यहीं पे मानकालीन अभिनेताओं में से एक के रूप में स्थापित किया। फिल्म जिसमें जो है उन्होंने दोहरी भूमिकाएं निभाई और एस एस राजामौली द्वारा निर्देशित थी और यहीं पे रामचरण के प्रदर्शन को समीक्षकों द्वारा सराहा गया था। The times of India ने जो है लिखा है कि रामचरण एक यहीं पे बहादुर सैनिक के रूप में लौटता है और यहीं पे जीवन से बड़ी भूमिका में जो है पे आसानी से जान फूंक देते हैं। वह अपने यहीं पे घुड़सवारी और नृत्य कौशल को जो है पूर्णता के साथ जो है प्रदर्शित करना है। और इंडिया ग्लिज ने यहीं पे टिप्पणी की है कि रामचरण ने एक यहीं पे परिपक्व और यहीं पे प्रदर्शन के साथ जो है आए और यहीं पे उन्होंने फिल्म को बहुत अच्छी तरह से जो है निभाया है और उनके यहीं पे दोनों पात्रों के साथ जो है यहीं पे न्याय दिया गया है।
और उन्होंने कई यहीं पे जगहों पर अपने पिता की याद दिला दी और फिल्म को सर्वश्रेष्ठ के लिए जो है फिल्म फेयर पुरस्कार सहित जो अच्छा फिल्म फेयर पुरस्कार मिले हुए हैं। अभिनेता Ram Charan के यहीं पे अभिनेता Ram Charan के लिए तेलुगु और नंदी स्पेशल जूरी अवार्ड भी मिला हुआ है। और Ram Charan सर ने जो है 2010 में यहीं पे बोम रीलू और यहीं पे भास्कर की यहीं पे अरेंज में ऑस्ट्रेलिया में रहने वाले एक यहीं पे एनआरआई की राम के रूप में अभिनय किया हुआ है। इंडिया ग्लिज ने यहीं पे लिखा है कि Ram Charan सर ने जो है पूरी फिल्म में एक यहीं पे उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है और उनकी जो पे पोशाक, मेकअप और यहाँ पे ड्रेसिंग स्टाइल और यहाँ पे एक्सेसरीज और यहाँ पे बॉडी बॉडी लैंग्वेज दर्शकों को जो है एक यहीं पे शहरी व्यक्ति का जो है पे एक नया एहसास देती है। उन्होंने एक्शन सहित जो यहीं पे सीफी और यहाँ पे विभागों में बहुत यहीं पे सुधार दिया हुआ है और नृत्य, संवाद और यहीं पे मॉडुलन और यहीं पे शरीर की भाषा जो है उनकी अगली फिल्म जो है यहीं पे रचना थी, जिसका जो है निर्देशन संपादन नंदी ने जो है किया हुआ था। उन्होंने एक यहीं पे जुआरी बैटिंग राज की भूमिका निभाई, जो कि इंडिया ग्लिज ने लिखा है कि वह चिरू और ये पे नेस की चमक को जो है पे पह चमक को जो यहीं पे पहले की तुलना में अधिक दिखता है और चाहे वह उसका यहीं पे बैरीटोन हो यहीं पे आचरण हो, वह जो है वास्तव में एक यहीं पे मेगा स्टार है और एक यहीं पे मजबूत स्क्रिप्ट की मदद से जो है वह यहीं पे बहुत बेहतर हो सकता था। यह फिल्म जो है 5 अप्रैल 2012 को जो है रिलीज हुई थी और इससे जो है व्यावसायिक रूप से सफल और ये पे घोषित भी किया गया था। 2013 में अपनी फिल्म यहीं पे जंजीर के प्रचार के दौरान जो है प्रियंका चोपड़ा ने साथ यहीं पे Ram Charan के 2013 में उनकी पहली रिलीज बीबी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं Ram Charan सर की एक और सुपरहिट मूवी को। फ्रेंड इस मूवी का नाम है विधेय रामा और इस मूवी को जो है 2019 में 11 जनवरी को रिलीज किया गया था। दोस्तों इस फिल्म के बजट के बारे में हम बात करें तो 70 करोड़ के बजट में इस फिल्म को बनाया गया था और इस मूवी ने जो है दुनिया भर में पंचानवे करोड़ का इनकम किया हुआ है। इस फिल्म का म्यूजिक भी देवी श्री प्रसाद ने तैयार किया हुआ है और इस फिल्म के डायरेक्टर के बारे में हम बातें करें तो बोयापति श्रीनु सर ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है और प्रोड्यूसर के बारे में हम बातें करें डी बी बी दान्या सर ने इस फिल्म को प्रोड्यूस किए हुए है और इस मूवी को D B B D B B entertainment के बैनर तले इस फिल्म को बनाया गया है। दोस्तों और आज की इस वीडियो में हम इस मूवी को फुल रिव्यू कर रहे हैं हिंदी में और इस मूवी को अगर आप यूट्यूब पे देखना चाहते हो तो आप जो है इस मूवी को यूट्यूब पे देख सकते हैं। अगर आप जो है इस मूवी को वेबसाइट पे देखना चाहते हैं तो आप जो है अमेजन प्राइम पे इस मूवी को आसानी से देख सकते हैं। अभी हम बातें करें स्टार कास्ट के बारे में, विवेक ओबराय सर के बारे में, जो कि इस फिल्म के सेकंड हीरो हैं, इनके बारे में कुछ बातें जो है मैं आप लोगों को बतलाना चाहता हूं। दोस्तों यहीं पे विवेक ओबराय सर के जन्म के बारे में हम बातें करें तो थ्री सितंबर सन उन्नीस सौ छिहत्तर में इनका जन्म हुआ था और इनका एज जो है चौवालीस साल के ये हो चुके हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम विवेक ओबराय की हर एक इन्फॉर्मेशन देंगे, साथ ही बतलाएंगे कि इनका अब तक जो है बॉलीवुड में कितना मूवी आ चुका है और उनमें से कौन सा मूवी हिट हुआ है और कौन सा मूवी फ्लॉप हुआ है। दोस्तों अगर आप लोगों को मेरी ये वॉइस पसंद आ रहा है और मेरा ये ऑडियो भी और मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप जो है मेरे इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। अब हम बातें करेंगे विवेक ओबराय सर के बारे में। इनका जन्म जो है थ्री मार्च थ्री सितंबर सन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। एक भारतीय अभिनेता हैं जो कि मुख्य रूप से हिंदी फिल्मों में दिखाई देते हैं। उन्होंने राम गोपाल वर्मा की कंपनी 2002 के साथ जो है अपनी फिल्मी अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत की थी, जिसने उन्हें जो है दो फिल्म फेयर पुरस्कार जीते हुए हैं। और विवेक ओबरॉय का वो जो है जन्म है हैदराबाद तेलंगाना में एक जो है पंजाबी पिता सुरेश ओबरॉय के एक जो है यहीं पे अनुभवी बॉलीवुड यहीं पे परी बॉलीवुड चरित्र अभिनेता और यहीं पे यशोधरा ओबरॉय के घर हुआ था, जो कि यहीं पे ओबेशरा और यहीं पे ओबे जो कि ओबेशरा यहीं पे ओधे यहीं पे यशोधरा ओबरॉय जो कि एक तमिल परिवार से हैं, उनके घर हुआ था। और यहीं पे ओबरॉय ने मेयो कॉलेज यहीं पे अजमेर और यहीं पे मीठी मीठी बाई कॉलेज मुंबई में जो है पढ़ाई की थी। लंदन में एक जो है अभिनेता की कार्यशाला में उन्हें जो है न्यूयॉर्क और यहीं पे विश्वविद्यालय के निर्देशक ने जो है देखा था, जो कि विवेक को जो यहीं पे न्यूयॉर्क के न्यूयॉर्क ले गए, जहां उन्होंने फिल्मी जहां उन्होंने फिल्मी अभिनय में अपनी जो है यहीं पे मास्टर डिग्री पूरी की थी। विवेक ने भारत में एक यहीं पे पटकथा लेखक के रूप में भी काम किया हुआ है। अब इनकी करियर के बारे में हम बातें करें जो कि सन 2002 से इन्होंने अपनी करियर की स्टार्टिंग की थी और 2009 तक जो है काफ़ी बेहतरीन इन्होंने काम किया था। विवेक ओबराय ने जो है राम गोपाल वर्मा की फिल्म कंपनी में राम गोपाल वर्मा की कंपनी से जो अपनी शुरुआत की थी, उन्होंने सर्वश्रेष्ठ मूवी सन 2002 में उन्होंने यहीं पे शाद अली धारा निर्देशित यहीं पे साथिया में अभिनय किया था। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर जो है सफल रही थी और उन्होंने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का श्रेणी में फिल्म फेयर नामांकन मिला था। सन 2004 में उन्होंने जो है कॉमेडी मस्ती और युवा और यहीं पे राजनीतिक मूवीज में काम किया था। राजनीतिक एक थ्रिलर मूवी है और इसमें अभिनय किया था। सन 2005 में उन्होंने यहीं पे कृष्णा द यहीं पे वारिया पोएट में जो है शीर्षक और यहाँ पे चरित्र निभाया था। सन 2006 में वह जो यहाँ पे शेक्सपियर के नाटक और यहाँ पे ओथेलो यहाँ पे ओथेलो के एक यहाँ पे रूपांतरण और यहाँ पे ओमकरा में दिखाई दिए थे। उसके बाद जो है मूल नाटक में माइकल और यहीं पे कैसियो के चरित्र पर जो आधारित केशु के चरित्र को जो है निभाते हुए विवेक ओबराय के यहीं पे परफॉर्मेंस देखने के बाद जो है गुलजार ने उन्हें जो है पे बढ़ाई बधाई दी थी। सन 2007 में उन्होंने यहाँ पे शूट आउट एट यहीं पे लोखंडवाला में जो है पे गैंगस्टर माया और यहीं पे डोलास की भूमिका निभाई। 2008 में यहीं पे विवेक ओबराय ने अपूर्वा लाखिया धारा निर्देशित और यहीं पे एकता कपूर धारा जो है निर्मित और मिशन मूवीज में काम किया था। मिशन यहीं पे इस्तांबुल, मिशन इस्तांबुल में अभिनय किया उन्होंने 2008 के यहीं पे अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म और यहीं पे अकादमी पुरस्कारों में जो पे विकास और कोहली धारा जो है फिल्म के लिए निर्मित अनूप के साथ जो है गीत पर प्रदर्शन किया था। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम साउथ इंडियन मूवी का रिव्यू कर रहे हैं, Ram Charan की सुपरहिट जबरदस्त मूवी का रिव्यू कर रहे हैं। दोस्तों आज के वीडियो आप लोग को पसंद आता है तो आप जो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर, कर सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बातें कर रहे हैं साउथ इंडियन मूवीज़ के बारे में, राम्या, राम्या मूवीज़ के बारे में हम बातें कर रहे हैं, जो कि इस फिल्म को 2019 में जो है डीवीवी क्रिएशन के बैनर तले इस फिल्म को बनाया गया था। दोस्तों इस मूवी की बजट जो है 70 करोड़ है और इस मूवी ने जो है 95 करोड़ का इनकम पूरी इंडिया में किया हुआ है। दो हज़ार उन-, 2009 में विवेक ओबराय ने जो है फिल्म कुर्बान में जो है सहायक भूमिका निभाई थी। 2010 में वह जो है यहीं पे प्रिंस में दिखाई दिए, जो कि बॉक्स ऑफिस पर शुरुआती सफलता के बावजूद दर्शकों से जो है अच्छी प्रतिक्रिया प्राप्त करने में जो है विफल रही थी। उस वर्ष वह जो है राम गोपाल वर्मा की रक्त और यहीं पे चरित्र में तेलुगु राजनीतिज्ञ परी राजनीतिज्ञ परिताला रवि को यहीं पे भूमिका निभाते हुए दिखाई दिए थे, जो कि विवेक जो कि विवेक ओबराय की फिल्म यहीं पे किस्मत लव पैसा दिल्ली, जो कि अक्टूबर 2012 में रिलीज हुई थी, दर्शकों को यहीं पे प्रभावित करने में विफल रही और बॉक्स ऑफिस पर जो है असफल रही थी। विवेक ने जो है 2011 में देख और यहाँ पे इंडियन, इंडियन और यहाँ पे सर्कस नाम की एक फिल्म का निर्माण, एक फिल्म का निर्माण किया, जो कि फिल्म को सोलहवें और यहाँ पे बुसान में रखा गया था। सिस्टुनी बुसान में फिल्म को जो है यहाँ पे समारोह में दिखाया गया था। उसके बाद जो जिसने दुनिया भर में 3000 फिल्मों में से एक सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए यहीं पे ऑडियंस, यहीं पे ऑडियंस और यहीं पे चॉइस, ऑडियंस और यहीं पे चॉइस अवार्ड जीता था और 380 फिल्मों की स्क्रीनिंग की गई थी और बुसान के 16 साल के इतिहास में यह जो है पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय फिल्म है। फिल्म को पहले ही अंतर्राष्ट्रीय समीक्षकों और the Hollywood Reporter, the Hollywood Reporter और यहाँ पे वेराइटी और यहाँ पे स्क्रीन इंटरनेशनल के यहाँ पे पत्रकारों से अच्छी समीक्षाएं मिली, मिल चुकी है। उसके बाद जो है विवेक ओबराय ने द यहीं पे अमेजिंग, यहीं पे अमेजिंग स्पाइडरमैन 2 के हिंदी डब संस्करण में जो है पे इलेक्ट्रो की जो है पे आवाज़ को डब किया हुआ है।
मई 2014 में रिलीज किया गया था यह मूवी और विवेक ओबराय ने वाई आर एफ बैनर की फिल्म बैक फिनल की यहाँ पे बैंक चोर के साथ जो है रिया चक्रवर्ती और यहाँ पे रितेश देशमुख के साथ जो है काम किया था। उसके बाद 2019 में जो है विवेक ओबराय ने पृथ्वीराज सुकुमारन के निर्देशन में बनी पहली फिल्म यहाँ पे लूसीफेर में जो है यहाँ पे मोहनलाल के साथ जो है मुख्य प्रतिपक्षी बॉबी के रूप में अपना मलयालम डेब्यू किया था, जिसमें जो है यहाँ पे खलनायक के रूप में उनके प्रदर्शन को जो है आलोचकों और दर्शकों ने खूब सराहा था। और यहाँ पे ट्वेंटी उन्होंने रियलिटी शो इंडियाज और बेस्ट यहाँ पे ड्रामे बेस्ट ड्रामे बाज के यहीं पे तीन सीजन के लिए जो है एक प्रतिभा और यहाँ पे न्यायाधीश के रूप में अभिनय किया है। उन्होंने प्रे उन्होंने यहाँ पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भूमिका निभाई और यहीं पे निजी जीवन संपादित करे। विवेक ओबराय का पूरा पहला नाम जो है पे विवेकानंदन विवेकानंदन है और हिंदू शिक्षु और हिंदू यहीं पे भिक्षु और यहाँ पे स्वामी विवेकानंदन के नाम पर जो है पे आधारित है। उनके पिता और दादा जो है पे भिक्षु के यहीं पे अनुयायी थे और उनका जो है कहना है कि उन्होंने यहीं पे विवेकानंदन के सम्मान में जो है फिल्मों में शामिल होने पर जो है आनंद को छोड़ दिया था, क्योंकि उन्हें जो है लगा कि यहीं पे साधु के नाम के साथ जो है पर्दे पर रोमांस करना और यहीं पे नृत्य करना शर्मनाक होगा। विवेक ओबराय ने अपने क्यों को जो यहीं पे डेट किया था, अपने यहीं पे क्यों को डेट किया डेट किया हो डेट किया था हो गया। उसके बाद जो यहीं पे सह कलाकार और यहीं पे ऐश्वर्या राय 2003 में विवेक ओबराय विवेक ओबराय जो है दावा किया कि ऐश्वर्या राय के पूर्व प्रेमी सलमान खान ने जो है उन्हें यहीं पे धमकी दी थी और विवेक ओबराय राय और विवेक ओबराय ने जो है लंबे समय के बाद जो है टूट गए थे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम विवेक ओबराय सर के बारे में कुछ ऐसे रोमांटिक बातों को हम बतला रहे हैं जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। जैसे कि आप लोगों को पता है कि विवेक ओबराय जो है एक बड़े हीरो नहीं है, लेकिन बॉलीवुड में इनका जो है कुछ गिने चुने आ, कुछ गिने चुने इनका जो है फिल्म आए हुए हैं। विवेक ओबराय का पूरा जो है पे पहला नाम विवेकानंदन है, ये मैंने आप लोग को इसी वीडियो में बतलाया है। हिंदू शिक्षु और स्वामी विवेकानंदन के नाम पर आधारित है। सो दोस्तों जब ये फिल्मी करियर जब इन्होंने फिल्मी दुनिया में कदम रखा तो इन्होंने अपने नाम को चेंज कर दिया, क्योंकि इनका मानना था कि ये जो है एक पंडित वाला नाम है और पंडित और साधु का नाम लेके जो है फिल्मों में यहाँ पे मस्ती करना और यहाँ पे रोमांस करना ये शोभा नहीं देता। उनके पिता और यहाँ पे दादा दादा यहीं पे भिक्षु के अनुयायी थे और उनका कहना है कि उन्होंने यहीं पे विवेकानंद के सम्मान में फिल्मों में जो है शामिल होने पर यहीं पे आनंद को छोड़ दिया, क्योंकि उन्हें लगा कि साधु के नाम के साथ जो है पर्दे पर रोमांस करना और नृत्य करना शर्मनाक होगा। और विवेक ओबराय ने अपने क्यों को जो है डेट किया हो गया ना। यहीं पे सह कलाकार ऐश्वर्या राय को जो है 2003 में विवेक ओबराय ने जो है दावा किया कि ऐश्वर्या राय के पूर्व प्रेमी सलमान खान ने उन्हें जो है यहीं पे धमकी दी थी और विवेक ओबराय और यहीं पे राय ने जो है लंबे समय के बाद जो है टूट गए। उसके बाद जो है उनतीस अक्टूबर 2010 को जो है विवेक ओबराय ने कर्नाटक के मंत्री और ये पे युवराज अल्लावा युवराज अल्लावा की बेटी प्रियंका अल्लावा से यहीं पे यहीं पे बेंगलोर में शादी की और दंपति का एक बेटा और एक बेटी भी है। वह जो यहीं पे शाह वह जो यहीं पे शाकाहारी भोजन और यहीं पे अपनाने के लिए करीना कपूर को अपनी प्रेरणा के रूप में यहीं पे श्रेय देते हैं। उसके बाद विवेक ओबराय की कंपनी करण और ये पे इंफ्रा करण और पे इंफ्रास्ट्रक्चर करण और पे इंफ्रास्ट्रक्चर ये पे प्राइवेट लिमिटेड ने महाराष्ट्र के ये पे थानो महाराष्ट्र के थानो जिले में जो है पे कार्रवाई कार्रवाई में मारे गए थे और ये पे केंद्रीय रिजर्व पुलिस जो है बल के अधिकारियों के परिवारों को जो है 25 यहीं पे फ्लैट दान किए हैं और कुल मिलाकर जो है विवेक ने यहीं पे लगभग जो थ्री मिलियन से अधिक के कुल मिलाकर कुल मिलाकर जो है विवेक ओबराय ने जो है थ्री मिलियन की दान की थी। दोस्तों अब हम यहाँ से विवेक ओबराय की जो हिंदी मूवीज़ है उनका नाम लेना चाहेंगे और आपको बतलाना चाहेंगे। सन 2002 में इन्होंने अपनी कंपनी यानी कि अपनी मूवीज़ का जो स्टार्टिंग किया था फिल्मी करियर का, तो सबसे पहले इनका कंपनी मूवी आया था। इसमें इन्होंने यहीं पे चंद्रा चंद्रकांत और यहीं पे चंदू का किरदार निभाया था। इसमें जो है अजय देवगन भी इनका साथ दिए थे। उसके बाद रोड मूवी इनका आया था, अरविंद और यहीं पे चौहान का इन्होंने किरदार निभाया हुआ था। उसी साल जो इनका साथिया मूवी आया था जिसमें जो है आदित्य आदि और साइकिल का इन्होंने किरदार निभाया था। उसी साल जो है धूम यहीं पे अदम मूवी आया था, उदय सिंह दे उदय सिंह दे का किरदार इन्होंने फिल्म में निभाया था। उसके बाद साल बदल गया 2003 में जब इनका मूवी आया था यहीं पे डरना मना है, इसमें जो है अमर का किरदार निभाया। उसके बाद उसी साल जो है युवा मूवीज आया था, उसमें जो है अर्जुन और ये बोला अर्जुन का किरदार इन्होंने निभाया। दोस्तों सन 2004 में इनका जो है कई सारे मूवीज आए। सबसे पहले क्यों हो गया, उसके बाद जो है गया, उसके बाद जो है गया ना, उसके बाद जो है मस्ती। मस्ती ने काफ़ी धमाल मचाई थी बॉक्स ऑफिस पे। उसके बाद जो है 2005 में काल मूवी इनका आया, उसके बाद जो है कृष्णा मूवी द, उसके बाद जो है वीरर पोस्ट मूवी इनका आया था।
दीवाने मूवी आया था, दीवाने हुए पागल, जिसमें जो है इन्होंने सिर्फ अपनी हिस्टोरी को बदला, यानी कि फिल्म का जो हिस्टोरी है उसको सिर्फ बतलाया हुआ है। उसके बाद यहीं पे सन 2006 में इनके कई सारे मूवीज आए। होम मूवी आया, उसके बाद जो है डिलीवरी आपको आपको उसके बाद जो है घर तक। दोस्तों इतने सारे मूवी इनका आया था 2006 में। उसके बाद ओमकारा मूवी आया था 2006 ही में और उसके बाद जो है नाक्शा मूवी भी 2006 में इनका आया था। 2007 में इनके सिर्फ दो मूवीज आए हुए, सूट आउट, उसके बाद जो है full and final. Full and final जो है थोड़ा सा काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस किया था बॉक्स ऑफिस पे। उसके बाद 2008 में जो मिशन इस्तांबुल मूवीज आया था, रिजवान खान का किरदार इन्होंने निभाया हुआ है। उसी साल जो है लक बाय चांस मूवी आया था, कीर्ति का किरदार इन्होंने फिल्म में निभाया हुआ है। दोस्तों 2009 में जो है कुर्बान मूवीज आया था, जिसमें जो है रियाज मासूद का किरदार इन्होंने निभाया हुआ है। उसके बाद जो है 2010 में प्रिंस मूवी, उसके बाद जो है रक्त मूवी, यहीं पे रक्त रक्त यहीं पे चरित्रा मूवी, उसके बाद जो है रक्ता चरित्रा टू भी आया था। 2012 में किस्मत लव मूवी आया था, किस्मत लव पैसा मूवी आया था। इसमें जो इन्होंने लकी दगल और यहीं पे लोकास का किरदार यानी कि तीन तीन इंसान का किरदार इन्होंने निभाया था। उसके बाद जो है जिला गाजियाबाद मूवी आया था, ये मूवी काफ़ी बेहतरीन था और बॉक्स ऑफिस पे काफ़ी धमाल मचाया था। इसमें जो इन्होंने यहीं पे सतबीर और सतबीर गुज्जर का किरदार इन्होंने निभाया हुआ है। 2013 में यहीं पे जनता भाई मूवी आया था, जनता भाई की लव स्टोरी, इसमें इन्होंने काफ़ी बेहतरीन काम किए थे। ग्रैंड मस्ती जो आया था ये मूवी दोबारा से तो काफ़ी बेहतरीन ये मूवी जो है परफॉर्मेंस किया था। क्रिस थ्री में इन्होंने काल का किरदार निभाया था जो कि मेन विलन है इस फिल्म का और ये मूवी भी काफ़ी बेहतरीन चला हुआ मूवी है। दोस्तों विवेक ओबराय के बारे में जो छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने आप लोगों को इस वीडियो के जरिए जो है दे दी है। वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो आप जो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। साथ ही आज के इस वीडियो में हम south Indian movie Vidheya Rama movies का रिव्यू कर रहे हैं, जिसमें जो है Ram Charan सर, विवेक ओबराय और उनके साथ जो है कियारा आडवाणी मैम जो है नजर आई हुई है। दोस्तों अब हम कियारा आडवाणी मैम के बारे में कुछ बातों को बतलाएंगे, बट उससे पहले जो है इस मूवी की जो कहानी है वो जो है हम थोड़ा सा यहाँ पे इंग्लिश में आप लोग को बतलाना चाहते हैं। दोस्तों यहाँ पे for children with the end is clever in the royally and station witness a child and kidnapping in incident the end open and discovery flee and discovery and flee from the end place the end accident to the end committee and suicide and finding the funding the end kidnapping my killer theme the will and attention to the end committee committee in society uh, committee suicide by the getting run over by the Over by a train the hear the and sound of the baby in crying in the uh, Norby Norby boss and open and discovery the found out the discovery and find out that the in baby has been in bitten by in the bitten by the uh, bitten by the ants in the rush him to the end nearest uh, in the in nearest hospital after the in baby in recover the end decided to the end raise him a there and brother name him Ram and the send him to school the end kidnapper and scan in prison and the arrives and arrives at the there and residence Ram and stabbed the and kidnapper and kidnapper and save kidnapper and saves him the brother is the alive we live in the end doctor ask him about it is the end request him to the send his the end for brother to the school will he work for the theme the end doctor the end rises theme is the his the children the story and cuts back to in person back to in person where in the remote and desert where the end Konidala Konidala Ram kills a powerful the and director from the Bihar named Raja Bhai and Munna. Raja Bhai and Munna only to the week of the end found out the found and found out it is the end dream he the family and consist of the four and brother full of four and sister in law in the in three in three in three children one of the in brother and Bhuvan Kumar is a chief in election chief in election and commissioner with the his the and three other the brothers. Brother as the his the and subordinate and Ram is the Ram is the engaged Ram is the engaged to the Sita the and daughter of the woman is the right in activity. Right in the activity named in the Poppy Poppy a local and criminal in the offspring offspring and politician offspring and politician in named and Bilan of Bilan and Barama is the two in bride in bribe in Bhuvan Kumar after his the incises his the and black money we in Bhuvan and refuse his and try try to the and threaten and him for which Ram and here selfie and bets him the before in media. Media in the Balaram is the brother-in-law and Pandem in Parsuram in challenging and Bhuvan and the ask him to the end Apollo in Apollo guys for the which Ram returns hard on him the this in Levi's in Parsu Parsuram and Hame later so the hin Apollo in approaches in the in Encounter specialist who gets to the Ram is house and the take his the will family hostage Ram and Ram in the reaches three and the Apollo in Apollo guises to the end pursue Ram only to the encounter only to the encounter only to the encounter and criminal from the Bihar sent by the end Doctor Raja Bhai. After the end fighting the income fighting in the criminal he a sister in love in Gayatri asked Ram Gayatri and Ram about it to the which he the in reverse to the end flashback Raja Bhai is local and Doctor Rosal Rocker and dictator dictator in the Bihar who the end uh, three ten the chief minister and three four three four the in chief minister asked the end central gov center uh, central and government and the got the Bhuvan and appointed as the chief and election and commissioner of the Bihar Raja Bhai. Appointed at the appointed at the chief minister the N three four the N chief minister asked the N central government in the got Bhuvan and appointed the in Bihar Raja Bhai held the in Bhuvan in hostage and along with his the end super design to the which in Bhuvan calls Ram who was the in uh, Gujarat with his the in family inside uh, in temple temple as the Ram was the in traveling traveling back to the in airport he the receiving the call and rushes to the end bride and the jump on jump on top of the end train the end handing from the in Gujarat to Bihar he killed 300 men single and single in the hand dandly on the horse the end gets the end captured to the end taken to the Raja Bhai a fight in Inseon fight in Inseon in the with the in the Raja Bhai kill Bhuvan and the Ram once Raja Bhai in several sending the him into him into a coma in the end pre in the end present in the present Gayatri is the end socket in three socket in the three facily on the hair in husband Bhuvan is the death. She asked the Ram to take here to in Bhuvan Bhuvan Pyare and a letter to the Raja Bhai the and letter in the where and challenges challenges Raja Bhai to the and duel with the Ram in the uh, Ram run in opportunity with the baby of the Raja Bhai and gone on the start the and fight with him is the and finally and subduing the Raja Bhai and cracking and the cracking his the end bonus uh, bonus in the end slashing his the head with the end sword the it the three the family in Ronit. दोस्तों ये जो कहानी थी थोड़ा सा मैंने जो है इंग्लिश में एक्सप्लेन किया है, बट इससे पहले मैंने आपको जो हिंदी में इसी कहानी को बतलाया हुआ है। दोस्तों आपको अगर ये अगर आपको ये मूवी पूरी तरह से समझना है तो आपको जो है ये मूवी ऑफिशियली वॉच करना होगा। दोस्तों आप जो है इस फिल्म को देखने के लिए वेबसाइट का इस्तेमाल कर सकते हैं और मुझसे बातें करने के लिए आप जो है मैं एनी टाइम बातें करता हूँ। अगर आप किसी मूवीज़ के बारे में पूछना चाहते हो और अगर आपका कोई मूवी का सवाल है तो आप जो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं और मैं आपको जो वहाँ पे हर हर सवाल का जवाब जो है मैं देता रहता हूँ। दोस्तों अब जो है इसके एक प्रोडक्शन कंपनी के बारे में हम बातें करेंगे और साथ ही रिसेप्शन के बारे में भी हम बातें करेंगे। Receive Punjab sought help of the end film, but the often out in the in comments with the end author also and replace in the for other and helping the times. The movie is the very nice the end reception and Sangeet Devi and Dandu of the Hindu Varud the end Vinaya Vinaya Vidheya Rama is the unique the film the end needs to the be in watch it the especially for the in uh, aspiring aspiring and screen waiter and the director to the now how not to water or the make a film. The Times of uh, Times of India give 1.5 out of the 5 star in starting in starting the in bio starting in the Boya in Boyapati in become a Paul in shadow of the in himself as the in star store in a story titled the end problem with the in Vinaya and Vidheya Rama I sent the in the uh, Deju Bhud and factor and factor but the in fact that the in the filmmaker takes the end audience in the in cinematic the uh, laboratories laboratories for the end granted India and today give two out of the five star in station in Banya in Vinaya Vidheya Rama has the enmity story which cloud which called have been made into and the inter turning the end commercial and action commercial and the actioner but no the end and in Boyapati and Srinu had the and bigger and plans with the film. A plan so big is the the story of defies of story of the defies and Griffith the and logic at the all brother is the India Express give one out the five rating. The India Express give one out of the five star. The starring the Vinaya and Vidya Ram is the like in watching watching in Black Krishna action film in Australia in the climax the end on Kusdi in the India Express give 1.5 out of star. The in 3 is the end plot on a story that the in world and notice the is the lost in between all the fight song and dances the end rendered elevation the end dialogue. Hindustan Times of the give 5 star. The starring the uh, film is the feel that it is the end miss the end even Ram Charan with all the red the station the in count and punchy hit y out of the end first put the give 1.5 uh, 1.5 out of the 5 star rating the end Rasili and Saskolo no end place in the world of the end Vinaya and Vidheya.
The movie is the upcoming 2019 film जो है काफ़ी बेहतरीन है दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम जो है इस मूवी का फुल रिव्यू कर रहे हैं। Vinaya and Vinaya Vidheya Rama movies को हम जो है रिव्यू कर रहे हैं। दोस्तों अगर आप लोग अभी तक इस मूवी को नहीं देखे हुए हैं तो आप जो इस मूवी को आसानी से वॉच कर सकते हैं अमेजन प्राइम पे या फिर जो है नेटफ्लिक्स पे। इस मूवी को 11 जनवरी 2019 में रिलीज किया गया था और इस मूवी को जो है डीवीवी एंटरटेनमेंट के बैनर तले इस फिल्म को बनाया गया था। दोस्तों अब जो हम कियारा आडवाणी मैम के बारे में हम बातें करेंगे जो कि इस मूवीज़ का जो है हीरोइन है और काफ़ी सुंदर दिखती भी है। दोस्तों इनके बारे में कुछ काफ़ी रोमांटिक बातें जो है मैं आप लोग को आज की इस वीडियो में बतलाने वाला हूँ। वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं जो है इनके बारे में इंग्लिश में बतलाऊँगा, उसके बाद जो है मैं आपको हिंदी में कुछ बातें इनके बारे में ज़रूर बतलाऊँगा। तो चलिए हम यहाँ सबसे पहले जो है इंग्लिश में इनके बारे में कुछ बातों को हम जानते हैं। Advani in Advani debuted into the Bollywood with the in Kabir and Sada. Kabir and the Sadananda is the 2014 comedy in Fogly Theatre also had in the ensemble cast of the end Mohit and Mohit Marwa and Arfi Lamba and Vijendra Singh and the Jimmy and Jimmy Shergill uh, Train Orders Bollywood Hungama side and Kiara Advani and catches you the and completely unaware the and the his the and combi combination of the look and the talent and Mahol is the end tucker of the end Deccan and chronically and noted here the performance is the being very and striking in the side see the sweet lot of the end promises the under a underperformance or the box office collection. In 2016 Advani is the was seen in the end Neeraj and Pandey is the support film MS Dhoni the in untold story on the official and biopic of the popular and cricket MS Dhoni who the was the and former and captain of the India cricket team. Will and Sushant Singh Rajput was the end selected for the Dhoni is the role she and played his the wife in Sakshi. Wife is the Sakshi and Rawat, a hotel and manager. One of the year, uh, one of the year is the top in grocer film. It is the earned 2016 crore worldwide. In the 2017, see the plate and newcomer and Mustafa, Mustafa and uh, Mustafa and Burma, Mustafa and Burma was is the love and interested the in the Abbas Mastana directed in action and thriller and machine. It the was the in box office independent. Box office is the dispo disappointment the Kiara Advani then the in Mada in the or Mada in the Hair OTT and debut with the and Netflix 2018 and anthological movie and Lost and Stories the end Thailand with the family and sexuality and consistent of the end uh, segment in the end uh, Karan Johar is the C agreement played.
Karan Johar segment see the played the newly and married wife the which the and husband the played the Vicky and Kaushal. Vicky Kaushal fails to the and recognize here the sexual indistinction for the veteran for the NDTV Raja Sen and found here to be in posi in and positively and lovely in the boy entering and Telugu cinema see and signet the end Mahesh Babu and started the end Bharat Anu and Nenu of the political and action from the end Kara and Kora in Koratala Siva about an a student who the end on on Kotli and become chief the become chief minister of the Andhra Pradesh in Janani Janani K of the India Today in open threat see the in see here the in brief role but the and added the in character character was the more of the Aya and Candy who the end didn't add my in purpose the two story the the film earned 225 crore. 2.25 worldwide in the making it the one of the Telugu cinema highest grossing in the September 2018 a music video and named in Urvashi Singh Boy Yo Yo Honey Singh was the in the release in featuring here the Shahid Kapoor. In bio and uh, Boyapati Srinu Boyapati Srinu Telugu action drama and Vinaya Vidheya Ram Vinaya Vidheya Rama was the Advani is first release of the 2019 in the sketching in the skating review for the in Hindu and Sangeeta Devi and Dhundu Varut. It is the in Kiara Advani is the in for the sea and looks are lost in the a mill Advani and returned to the Hindi cinema with the special in appearance in the Abhishek Verma. Abhishek Varman is the in period drama and Kalank here next in appearance was is the in Sandeep. Sandeep Vanga is the in romantic drama Kabir Singh and alongside Shahid Kapoor in the in adaptation of the in Banks 2017 Telugu movie in Arjun Reddy. It is the about here the tutorial. The tutelar and character of the played by Kapoor who the goes goes on have the self and destructive fat the end become and the become in the alcoholic the insurgent after his the end love played by the Advani marriage. Advani marriage in Somyun elect the and critic the respond critic the uh, critic the respond responded the negatively to the end film Hindi and depicting of the end Miso Gayani and the Stoxy and uh, masculinity here the final role the year was in Raj the Raj Mehta comedy film in Good and Nawaz Good News Good news about to the end couple Tries to the into and better and uh, forty fortification and reviewing the film for the Mint Udita Mint Udita and uh, Jhunjhunwala found here to be an and as the god the and freeing the expand and mother to the be but the Kabir Singh and good and good news and rank among the and highest grossing Hindi film of the year. In 2020, Advani and Adad in the end Gauleti Net Gauleti Netflix the and thriller film the about sexual and assault sexual assault and actor and Malik of the India Express and considered the film to be in lost and about 20 in the added the in Advani is the character he uh, had been and uh, reduced to be and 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 uh, and Toto and Toto read the artist and creative typic the where uh, Rohan and Nahara of the Hindustan Times wrote the Enquira in Kaira Devries and Kaira and deliver Kaira and delivery and uh, aid solutely and electric performance. It is the un in, uh, in Honorably and Nanki uh, the Family College a student with the and fundings for the and five and during during the same year she was the seen as the in wife of Akshay Kumar in the horror comedy Lakshmi uh, horror comedy Lakshmi a remake of the Tamil film The Kanchana and instead of the in theaters in Lakshmi was the indirectly released online owing the COVID-19 pandemic. It is the and received mixed reviews of reviews appeared in Sangapati and directorial report Indu Ki uh, Jawani. Indu Ki Jawani 2020 of, of uh, one of the first the Bollywood Bollywood film to the release in the theater, theater uh, in the uh, theaters the post in the responding of the mind of 50 the cost and guideline due to the end pandemic the future Advani is the goal based in the Ghaziabad who the and finds love in the end dating of the in Dharma production next the production the 2021 action the war film the in Sri Shah based on the and life army life of the army officer in Vikram Batra Vikram Batra played by the Siddharth Malhotra and featuring Advani Hid and Finance is the fully completed. She is the also in commented aside the in family lead the opposite and Kartik Arya in the Anees in Bazmee uh, Anees in Bazmee in Istanbul in sequel of the 2017 iconic the and supernatural comedy Bhool Bhulaiya and Bhool Bhulaiya in additionally Advani in Advani is the in Ronit with the Dharma production in the Mehta for the romantic comedy film Jug Jug uh, film the Jug Jug the Jug Jug Jio where is the is parade in the pirate in opposite Varun Dhawan. She has the also signed to the play one of the lead opposite Vicky and Kaushal. Vicky Kaushal and the Bhuman and Fadekar is the Dharma production action comedy Mr. Uh, Mr. Uh, Lily Mr. Lily directed by the end Shashank and Khetia.
दोस्तों आज के इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं साउथ इंडियन मूवी को और अभी हम बातें करें कियारा आडवाणी मैम के बारे में। इस फिल्म का लीड हीरोइन है और इस मूवी का रिव्यू कर रहे हैं आज जो है Vinaya Vinaya Vidheya Vinaya Vidheya Rama movies का हम फुल रिव्यू कर रहे हैं, जो कि Ram Charan सर इस फिल्म का मेन हीरो है और इनके बारे में कुछ ऐसी रोमांटिक बातों को हम बतला रहे हैं जो कि आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं पता होगा। जैसे कि फ्रेंड आप लोगों को पता है कि मैं आज की इस वीडियो में जो है super hit movie in Vinaya Vidheya Rama movies का रिव्यू कर रहा हूं, जो कि साउथ इंडियन का मूवी है। इस फिल्म को 2019 में रिलीज किया गया था और अभी हम बातें करें इस फिल्म की अभिनेता के बारे में, यानी कि इस फिल्म के स्टार कास्ट के बारे में। तो चलिए इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और इस फिल्म के स्टार कास्ट के बारे में कुछ खुल के बातें जानते हैं। सो मैं प्रशांत सर के बारे में हम बात करें, जो कि ये जो है तीसरे नंबर लीडिंग रोल में नजर आए हुए हैं। दोस्तों इनके बारे में कुछ ऐसी बातों को बतलाऊंगा जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे। तो चलिए इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और उनके बारे में काफ़ी रोमांटिक बातों को हम जानते हैं। अभिनेता, निर्देशक और यहीं पे त्यागराज के बेटे प्रशांत ने जो सत्रह साल की उम्र में यहीं पे यहीं पे बैगासी यहीं पे बैगासी और प्रोंथलु सन उन्नीस सौ नब्बे में जो है अभिनय करके जो है अपना करियर शुरू किया हुआ है। और बालू महेंद्र की वर्णा बनना और पुकुलू में जो और बल्लू महेंद्र की वन्ना वन्ना पुकल मूवी सन उन्नीस सौ बानवे और यहीं पे आर के आर के यहीं पे सोल व मनी के जो यहीं पे चेम्बरू थी सन उन्नीस सौ बानवे के। उसके बाद जो यहाँ पे रुसेंद्र सहित जो अन्य फिल्मों में काम किया हुआ है। रेड्डी की थोली और मुद्दू सन उन्नीस सौ तिरानवे में और यहाँ पे मणि रत्नम की जो है एक्शन कॉमेडी यहीं पे थिरुडा और यहाँ पे थिरुडा मूवीज़ में इन्होंने सन उन्नीस सौ तिरानवे में काम किया हुआ है। प्रशांत शंकर की यहीं पे ब्लॉकबस्टर और रोमांटिक कॉमेडी जींस मूवी सन उन्नीस सौ अंठानवे के साथ जो यहाँ पे स्टारडम की ओर बढ़े और जिसमें जो है उन्होंने ऐश्वर्या राय के साथ जो है समान जुड़वा बच्चों के रूप में जो है दोहरी भूमिका यहीं पे दोहरी यहीं पे मुख्य भूमिका निभाई थी। इसी फिल्म की यहीं पे सफलता ने उन्हें जो है बड़ी फिल्म और परियोजनाओं में काम करने के अवसरों को जो है देखा और उन्नीस सौ नब्बे के दशक के अंत में जो है उन्होंने यहीं पे कन्याधरी यहीं पे कन्या धीरे और यहाँ पे थो ड्रेनल और यहाँ पे सन उन्नीस सौ अंठानवे जो है यहाँ पे काथल और यहाँ पे कभी थाई मूवी सन उन्नीस सौ अंठानवे का और यहाँ पे जोड़ी मूवी सन उन्नीस सौ निन्यानवे जैसी सफल फिल्मों की एक श्रृंखला में जो है अभिनय किया हुआ है। प्रारंभिक जीवन संपादित करें। प्रशांत का जन्म जो है 6 अप्रैल सन उन्नीस सौ तिहत्तर को भारत के जो है तमिलनाडु राज्य में चेन्नई में हुआ था। वह तमिल में जो है पे त्याग वह तमिल में त्यागराज अभिनेता और निर्देशक के पुत्र है, जबकि उनके नाना और ये पे नाना और पेकेटी ये पे शिवराम एक जो है अभिनेता और तेलुगु, तमिल और कन्नड़ फिल्मों के एक जो है प्रशंसित निर्देशक थे। उनके यहीं पे चचेरे भाई एक यहीं पे प्रशंसित और यहीं पे अभिनेता विक्रम है और उन्होंने कंप्यूटर और यहीं पे ग्राफिक्स और यहीं पे मल्टीमीडिया का जो यहीं पे अध्ययन किया हुआ है। और अभिनय करियर शुरू करने से पहले ही लंदन में यहीं पे ट्रिनिटी ट्रिनिटी और यहीं पे college of the music music गए थे।
उन्होंने अपनी बारहवीं यहीं पे कक्षा पूरी की और दो यहीं पे मेडिकल कॉलेजों में भर्ती हुए। उनका पहला जो यहीं पे इरादा डॉक्टर बनने का था, लेकिन यहीं पे आखिरकार उन्होंने जो अपने पिता की यहीं पे त्यागराज की तरह एक अभिनेता बनने का जो है फैसला किया, जो कि निर्माता और फिल्म निर्देशक भी थे। और यहीं पे प्रशांत का जो है यहीं पे पर प्रशांत का और पे पना ये पे पनागल पार्क में जो है एक यहीं पे बहुमंजिला ज्वेलरी मार्ट है ज्वेलरी मार्ट है जो कि वह एक ये भी प्रशिक्षित और ये भी पाया पियानो वादक भी है। उसके बाद इनकी करियर के बारे में हम बात करें तो प्रारंभिक भूमिका ए सन उन्नीस सौ नब्बे से लेकर सन उन्नीस सौ संतानवे तक जो है संपादित करे। प्रशांत ने सन उन्नीस सौ नब्बे की फिल्म और यहीं पे बैगासी और यहीं पे पुरान था पुरान थाचू में जो है एक प्रमुख रोमांटिक नायक के रूप में जो है यहीं पे शुरुआत की थी। इसके बाद वह जो है एम टी और यहीं पे वासुदेव नायर का द्वारा लिखित और यहीं पे मलयालम फिल्म में जो पेरुमा यहाँ पे पेरुम थाचन में जो यहाँ पे दिखाई दिए, जहां उन्होंने यहाँ पे शीर्षक चरित्र के यहाँ पे पुत्र की भूमिका निभाई। उन्होंने दिव्या भारती के साथ जो यहाँ पे थोली मुद्दू में भी अभिनय किया हुआ है, जो कि बॉलीवुड फिल्म जो कि बॉलीवुड फिल्म दिल की रीमेक थी। प्रशांत ने यहीं पे तमिल पर ध्यान केंद्रित किया और मनी और मणि रत्नम द्वारा जो है निर्देशित यहीं पे थ्रिउडा थ्रिउडा मूवीज में सन उन्नीस सौ तिरानवे में अभिनय किया और ए आर रहमान द्वारा जो है संगीत दिया। प्रशांत सन उन्नीस सौ नब्बे के दशक के दौरान जो है तमिल सिनेमा का यहीं पे चॉकलेट बॉय हुआ था चॉकलेट बॉय हुआ करते थे, जो कि और उन्होंने यहीं पे अजुग यहीं पे अजगू को जो यहीं पे चित्रित करने में उसी यहीं पे स्टीरियोटाइप की एक यहीं पे अभिनता और यहाँ पे निभाई। यह जो है मणिरत्नम की फिल्मों में सबसे यहाँ पे साहसिक है और फिल्म ने जो है सर्वश्रेष्ठ यहाँ पे विशेष प्रभावों को विशेष यहाँ पे यहाँ पे विशेष प्रभावों के लिए यहाँ पे राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भी जीता हुआ है। उस वर्ष के अंत में वह जो है फिल्म और यहाँ पे किज यहाँ पे किज किज हक के किज हक के वरुण और वे पट्टू सन उन्नीस सौ तिरानवे में जो है अभिनय करते हैं और सन उन्नीस सौ चौरानवे में उन्होंने यहीं पे रासा मगल रासा मगर और यहीं पे कनमनी और यहीं पे सेंथमीज और यहीं पे सेलवन जैसी तीन फिल्में रिलीज भी की गई थी। इन फिल्मों को औसत और यहीं पे सफलता मिली थी और यहीं पे अनाझगन यहीं पे अनाझगन सन उन्नीस सौ पंचानवे वर्ष की उनकी जो है एकमात्र फिल्म प्रशांति एक फिल्म जो है प्रशांत के पिता और अभिनेता यहीं पे त्यागराज द्वारा निर्देशित थी। फिल्म में जो है पे प्रशांत यहीं पे प्रशांत मकान मालिक को जो पे समझने के लिए जो है खुद को एक महिला के रूप में यहीं पे प्रोत्साहन करता है। फिल्म जो है पे प्रशांत और उनके प्रशांत और उसके दोस्तों के यहीं पे इर्द गिर्द घूमती है, जो कि पिछली जगह से बाहर निकाले जाने के बाद जो है एक नए घर की जो है तलाश करते हैं।
मकान मालिक की यहीं पे आग्रह के बाद जो है प्रशांत को जो है पे ड्रैग में ड्रैग में जो है कपड़े पहनने के लिए मजबूर किया जाता है कि घर घर केवल एक यहीं पे परिवार के व्यक्ति के लिए है, न कि कुंवारे और यहीं पे आना झगन और यहीं पे बॉक्स ऑफिस पर जो है काफ़ी सफल रही थी। कॉमेडी ट्रैक को जो है आज भी याद किया जाता है और प्रशांत के लक्ष्मी के रूप में एक यहीं पे शानदार प्रदर्शन किया जाता है। सन उन्नीस सौ छियानवे में उन्होंने यहीं पे अजीज कुमार के साथ जो यहीं पे कल्लूरी वासल कल्लूरी वासल में सह अभिनय किया है। यह फिल्म जो है 27 फरवरी सन उन्नीस सौ सन उन्नीस सौ छियानवे को मिश्रित समीक्षाओं के लिए जो है यहीं पे खुली और कृष्णा ने यहीं पे कृष्णा सन उन्नीस सौ छियानवे और यहीं पे यहीं पे मानव और सन उन्नीस सौ संतानवे भी यहीं पे माध्यम सफलता यहीं पे वाली फिल्म बन गई थी। उसके बाद यहीं पे निर्णायक और यहीं पे सफलता के बारे में अब हम बातें करें। प्रशांत सन उन्नीस सौ अंठानवे की फिल्म यहीं पे जींस में एस शंकर के निर्देशन में दोहरी भूमिकाओं में जो है दिखाई दिए थे। यह जो है काफ़ी व्यावसायिक उद्यम था। इसमें मुख्य अभिनेत्री के मुख्य अभिनेत्री के रूप में ऐश्वर्या राय थी और यहीं पे चॉकलेट बॉय के साथ जो यहीं पे समाप्त होने से पहले जो है पुरुष प्रधान की भूमिका को जो है अब्बास और यहीं पे अजीज कुमार ने जो है अस्वीकार कर दिया था। यह फिल्म एक यहीं पे आधुनिक समय की जो है पे बराहवी रात का यहीं पे रूपांतरण थी और इसी फिल्म को जो है देश में कई पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। यह फिल्म 24 अप्रैल सन उन्नीस सौ अंठानवे को भारतीय दर्शकों के लिए खुली और उस समय यहीं पे भारतीय सिनेमा में बने यहीं पे बनने वाली सबसे महंगी फिल्म थी। जींस की यहीं पे शूटिंग पूरी दुनिया में पूरी दुनिया में हो चुकी है और शंकर कहते हैं कि एक विशेष यहीं पे गीत जो है पे पुक्कू यहीं पे पुबू कुल्लू यहीं पे पुबू पुबू कुल को जो है दुनिया के साथ अजूबों दुनिया के साथ अजूबों में यहीं पे फिल्माया गया है और जिसमें जो है ऐश्वर्या राय दुनिया का आठवां ऐश्वर्या राय कहा जाता है। उनकी सुंदरता उन यहीं पे अजूबों से कम नहीं है और दस यहीं पे बाद में इसे जो है हिंदी और तेलुगु भाषाओं में ड्रॉप किया गया है। उन्होंने उस वर्ष दो अन्य यहीं पे रोमांटिक फिल्मों में अभिनय किया है, अर्थात यहीं पे कन्नेधरी और यहीं पे थ्रोडिरल यहीं पे थ्रोडीनल थ्रोडीनल और यहीं पे काधन और यहीं पे कवि था मूवी। सन उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने रोमांटिक यहीं पे पारिवारिक ड्रामा फिल्मों और यहीं पे यहीं पे आ, उसके बाद यहीं पे पूमगल और यहीं पे रू यहीं पे रुअल रड जोड़ी और यहीं पे हेलो और यहीं पे असाई असाई ईल ओरू यहीं पे कादी कादी थम में जो है अभिनय किया हुआ है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम साउथ इंडियन मूवी का रिव्यू कर रहे हैं और अभी हम बातें कर रहे हैं स्टार कास्ट के बारे में। दोस्तों इस फिल्म का नाम है पे विनय vinaya vidheya rama मूवीज का नाम है, जो कि बीबी वी आर इस फिल्म को कहा जाता है। दोस्तों इसका शॉर्ट नाम जो है वी बी आर है और इसको जो है वी बी आर के नाम से जो है ज़्यादातर लोग जो है पहचानते हैं। दोस्तों अब हम बातें करेंगे दो हज़ार से लेकर दो हज़ार पाँच तक की इनकी कौन कौन सी मूवी आई थी, इनमें कौन सा मूवी हिट हुआ था और कौन सा मूवी जो है फ्लॉप हुआ है। दोस्तों मैंने जीन्स मूवी के बारे में आप लोग को बतलाया जो कि super hit and blockbuster movie है।
उसी मूवी से इनका इनका करेक्टर जो है यानी कि इनका करियर जो है संभल गया और उस मूवीज़ के बाद जो है इनको काफ़ी बड़ी बड़ी महंगी और फिल्में जो है मिलने लग गई थी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम काफ़ी बेहतरीन बातों को बतला रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सन 2000 में उनकी फिल्में जो है गुड लक अप्पू और यहीं पे पार्थ अप्पू और यहीं पे पार्थेना रसी रसी थेन है बाद में एक बड़ी व्यावसायिक सफलता मिली। सन 2001 में उन्होंने यहीं पे कमल धारा निर्देशित परियोजना उसके बाद जो है प्रियाधा और वह प्रियाधा वरन और यहीं पे वंदम शुरू की थी, जिसके रिलीज में जो है देरी हुई थी लेकिन यह जो है सफल रही थी। इसके बाद जो है उन्होंने स्टार चॉकलेट और यहीं पे माजूनू के साथ जो है काम किया। प्रशांत ने तब यहीं पे निर्देशक हरि के साथ मिलकर जो है action drama film Thameez movie सन 2002 के लिए जो है अपनी शुरुआत की और अपनी भूमिका के लिए यहीं पे प्रशांत ने जो है जिम में यहीं पे कसरत की थी। उसके बाद जो है दाढ़ी बढ़ाई और यहीं पे चरित्र में यहीं पे ढलने के लिए जो है पे सिगरेट पीना शुरू किया। फिल्म ने जो है रिलीज पर जो है सकारात्मक समीक्षा प्राप्त की और एक यहीं पे आलोचकों ने प्रशांत योग्यता प्रशांत यहीं पे योग्यता के एक यहीं पे कलाकार में परिपक्व परिपक्व हो गया है और कहा है कि एक यहीं पे मज़ेदार यहीं पे हंसमुख और यहीं पे युवक के ठग में जो यहीं पे परिवर्तन को जो है निर्देशक हरिधारा जो है अच्छी तरह से कल्पना की गई है। और इस और यहीं पे शौर्यपूर्वक और यहीं पे निस्वा उसके बाद जो है निष्पादित किया गया है और प्रशांत धारा जो है कम प्रचार के साथ जो है शुरुआत करने के बावजूद फिल्म बॉक्स ऑफिस पर जो है सफल रही थी। सकारात्मक अवार्ड यहीं पे सकारात्मक अवार्ड और यहीं पे अब यहीं पे माउत से यहीं पे फिल्म की यहीं पे संभावनाओं को काफ़ी मदद मिली और फिल्म की सफलता ने जो है प्रशांत को रोमांटिक फिल्म रोमांटिक फिल्मों से यहीं पे दूर जाने और अधिक एक्शन ड्रामा फिल्मों पर जो है काम करने का प्रयास करने के लिए जो है प्रेरित किया था। उनकी अगली रिलीज जो है सुशी और यहीं पे गणेशन की जो है बीरू यहीं पे बीरू बुगीरेन को जो है 2002 में रिलीज में देरी हुई थी और यहीं पे आलोचकों से सकारात्मक समीक्षाएं मिली। एक यहीं पे अग्नि यहीं पे शामक की भूमिका के लिए जो प्रशांत ने आधिकारिक यहीं पे प्रसि यहीं पे प्रशिक्षण लिया है और यहीं पे समीक्षकों ने उनके यहीं पे चित्रण को उच्च श्रेणी के रूप में वर्णित किया हुआ है। यहाँ पे सुंदर सिंह के यहीं पे विजेता 2003 ने जो है पे बॉडी यहाँ पे बॉडी बेलू धारा अपने यहीं पे कॉमेडी ट्रैक के लिए भी यहाँ पे प्रशांत प्राप्त की है और यहीं पे बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन भी किया हुआ है। उसके बाद अचानक से यहीं पे रणनीति में बदलाव करते हुए प्रशांत ने यहीं पे परिवार के प्रोडक्शन स्टूडियो लक्ष्मी और यहीं पे शांति मूवीज के लिए यहीं पे अपने पिता त्यागराज धारा जो है निर्मित फिल्मों में अभिनय पर जो है ध्यान केंद्रित करने का फैसला किया।
Action drama Jai movie सन 2004 और ये पे हॉरर फिल्म शार्क जैसी फिल्मों में जो है सफल फिल्मों की रीमेक थी और लेकिन बॉक्स ऑफिस पर भी बॉक्स ऑफिस पर भी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर सकी और उन्हें जो है ये पे मिश्रित समीक्षाएं मिली। सेफी डॉट कॉम के एक आलोचक ने जय को जो है पे थकाऊ कहा और कहा कि कुल मिलाकर जो है प्रशांत को कुछ यहीं पे नया करने की कोशिश करनी है। और रिलीज के बाद जो है प्रशांत ने कहा कि फिल्म के निर्माता के रूप में टीम ने जो है पे कोशिश की थी कि कठिन और लेकिन शुरुआत में यहीं पे समस्याओं का जो है समा समस्याओं का यहीं पे सामना करना पड़ा था। यह यहीं पे यह जो है पे विलाप करते हुए कि फिल्मांकन शुरू होने से पहले ही परियोजना में एक साल की देरी हो गई थी और इस तरह की यहीं पे स्क्रिप्ट ने अपनी यहीं पे ताजगी खो दी थी। एक्शन ड्रामा और यहीं पे आयुधम मूवी 2005 और कॉमेडी लंदन मूवी 2005 सहित जो अन्य यहीं पे फिल्मों को भी यहीं पे इसी तरह जो है बॉक्स ऑफिस पर धीमी प्रतिक्रियाएं मिली। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम वीवीआर मूवी को रिव्यू कर रहे हैं और अभी हम बातें करें स्टार कास्ट के बारे में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको काफ़ी रोमांटिक बातें सुनने को मिल रहा है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात कर रहे हैं प्रशांत के बारे में, जो कि इस फिल्म के स्टार कास्ट में इनका भी नाम है वीवीआर मूवीज में, जो वीवीआर मूवी में इनका भी नाम जो है जुड़ा हुआ है। सन 2000 के दशक के माध्यम में अभिनेता को एक यहीं पे झटका लगा जब उन्होंने अपनी कई परियोजनाओं के लॉन्च होने के बाद जो है केवल ठगे और यहीं पे बस्ते में डालने के लिए यहीं पे हस्ताक्षर किए थे। 25 सितंबर 2004 में जो है त्यागराज ने हिंदी फिल्म खाकी की रीमेक पुलिस को जो है लॉन्च किया और यहीं पे निर्माता और धारा अमिताभ बच्चन और यहीं पे ऐश्वर्या राय से जो है मुख्य भूमिकाओं के लिए संपर्क करने के बाद जो है फिल्म को मीडिया से यहीं पे कवरेज मिला था। हालांकि फिल्म आगे बढ़ने में जो है विफल रही थी। प्रशांत ने जो है अगली बार अक्टूबर 2004 में जो है ये पे सुसी गणेशन सुसी गणेशन की यहीं पे ग्राम एक्शन कहानी और यहीं पे सकराई में प्रदर्शित होने के लिए पे साइन किया। केवल एक ये पे भव्य लॉन्च और समारोह के बाद जो है फिल्म को बंद कर दिया गया था। 2005 में माध्यम और अभिनेता ने जो है एक यहीं पे वेंकटेश के जो है पेट्रोल के लिए जो है पे फिल्मांकन शुरू किया था और कई प्रमुख अभिन कई प्रमुख अभिनेत्रियों को जो है मुख्य नायिका की भूमिका निभाने के लिए संपर्क करने के बाद जो है पे नवागंतुक और यहाँ पे सीमा का जो है यहाँ पे चयन किया गया था। फिल्म ने पूरे भारत में जो है करीब एक साल तक जो है पे शेड्यूल की शूटिंग जारी रखी, लेकिन जो है प्रशांत की जो है पे ये पे वैवाहिक और ये पे समस्याओं के कारण अंततः यहीं पे निर्देशक के शेड्यूल में देरी हुई और फिल्म जो है अधूरी रह गई थी। दिसंबर 2005 में प्रशांत ने यहीं पे आर के और ये पे सेल्वमणि की यहीं पे पुलन और यहीं पे बिसरा इन दो पर जो है काम करना शुरू किया था, जो कि निर्देशक की 1990।
की फिल्म की जो है अगली कड़ी थी और जिसमें जो है 2006 तक ये पे फिल्म का साउंड डायरेक्ट और यहीं पे ट्रेलर और यहीं पे जारी किया गया था। 2015 में सीमित रिलीज होने से पहले ही थर्टी और इसके अलावा यहीं पे रमेश सेल्वन की जो है एक्शन फिल्म, उसके बाद जो है रनवे को अप्रैल 2006 में बहुत प्रचार के बीच जो है लॉन्च किया गया था। लेकिन टीम धारा अभिनेत्री अभिनेत्री और फरहान के साथ जो है एक शेड्यूल फिल्म ने जो है यहीं पे बावजूद इसे जो है बंद कर दिया गया था। और यहीं पे रीमा सेन और यहीं पे नमिता के साथ जो है पे मार्गॉन के यहीं पे टैक्सी ड्राइवर की भी भूमिका जो है प्रचार के बीच जो है योजना पर योजना बनाई गई थी। टीम ने जो है मध्य पूर्व में जो है कार्यक्रम की ये पे घोषणा के साथ जो है पे साथ यहीं पे संगीतकार जीबी प्रकाश कुमार की शुरुआत को जो है चिन्हित किया। हालांकि फिल्म को बाद में बंद कर दिया गया था और निर्देशन सुरेश के साथ जो है उनके पिता के प्रोडक्शन कटन ने भी यहीं पे आधिकारिक घोषणा के बावजूद जो है कभी यहीं पे काम नहीं किया था। इस अवधि के दौरान जो है अभिनेता की अन्य परियोजनाओं की घोषणा की गई थी लेकिन कभी नहीं बनाई गई और जिसमें जो है पे घरेलू उसके बाद जो है रघुराज की जकी मुकील की जो है अरुण और ये पे वेडेस हरिनी वेडेस हरिनी और यहीं पे चेहरा और रवि की जो है बिथन और शामिल थी। दोस्तों इस फिल्म में जो है काफ़ी रोमांटिक सीन जो है और मैं आपको जो है इस फिल्म के बारे में बतला रहा हूँ। आज जो है बी बी आर मूवीज़ के बारे में बतला रहा हूँ जो कि रामचरण की मूवी है। और अभी हम बातें करें स्टार कास्ट के बारे में। सो फ्रेंड अभी हम अंतिम बातों को बतला रहे हैं, उसके बाद जो है हम आप लोगों से इस वीडियो से विदा ले लेंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल पर पहली दफ़ा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है आप जो है मुझे नीचे कमेंट करके बतला सकते हैं। दोस्तों एक वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत का सामना हमें करना पड़ता है, उसके बाद जो है एक ऑडियो जो है बनके तैयार होता है। दोस्तों हमारे चैनल पे आपको जो है कोई भी मूवी देखने को नहीं मिलता है, सिर्फ मूवी का रिव्यू एंड मूवी का फैक्ट देखने को मिलता है। और मूवी जो है कब रिलीज होने वाला है, यानी कि अपकमिंग मूवी के बारे में अपकमिंग अपकमिंग मूवी का इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलता है। दोस्तों ये वीडियो जो है दो घंटे का ऊपर का वीडियो है, इसमें जो है मैंने सारी लिखी हुई बातों को पढ़ के सुना रहा हूँ। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं मुझसे मिस्टेक हो जाता है और कहीं ना कहीं मेरा ज़बान जो है कहीं कहीं फंस जाता है, जिसकी वजह से वीडियो में जो है मेरा आवाज़ ख़राब हो जाता है। वीडियो में कहीं ना कहीं आवाज़ें ख़राब हो जाता है, जहां आवाज़ ख़राब हो जाता है वो जो है मैं एडिट करके निकाल देता हूं, लेकिन वीडियो लंबा होने के कारण जो है कहीं कहीं पे आवाज़ें जो है रह जाता है। सो दोस्तों उसके लिए मैं आप लोगों से दिल से माफ़ी चाहता हूं। अगर आप लोग मेरे सब्सक्राइबर हैं तो आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया, और वीडियो को अभी तक देख रहे हैं तो दिल से आप लोग का शुक्रिया। दोस्तों सन 2006 में रिलीज हुई थी अभिनेता की तीन फिल्में। निर्माण के दौरान गंभीर रूप से जो है यहीं पे विलंबित थी और किसी भी फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर जो है कोई उल्लेखनीय प्रभाव नहीं डाला था। उसके बाद जो है लवनायक जो कि सितंबर 2006 में रिलीज हुई थी और विशेष रूप से मुख्य नायिका नीला के निर्माताओं के साथ जो है विवाद के बाद जो है और फिल्म की शूटिंग में जो है देरी के बाद जो है उत्पादन बाधाओं से जो है पे गुजरी थी। फिल्म नकारात्मक समीक्षा के लिए खुली और यहीं पे व्यावसायिक रूप से असफल रही थी और नवोदित निर्देशक की भू यहीं पे उसके बाद जो है भुवन राज की आदि कालन भुवन राज की यहीं पे आदि कालम में एक पारिवारिक जो है नाटक जो कि पिछले वर्ष पूरी हुई थी और यहीं पे सकारात्मक समीक्षाएं भी मिली हुई है। लेकिन रिलीज की कम यहीं पे महत्वपूर्ण यहीं पे प्र यहीं पे प्रकृति ने जो है बॉक्स ऑफिस पर सफल होने के किसी भी अवसर को जो यहीं पे विधित किया है और मुख्य नायिका की यहीं पे विशेषता के साथ जो है फिल्म ने यहीं पे त्याग राजन और यहीं पे सर नया और उम्मा के साथ जो है एक अलग परिवार की कहानी बताई हुई है। और एक आलोचकों ने कहा है कि एक भाई और एक यहीं पे एक भाई और यहीं पे एक कड़वे बेटे के रूप में प्रशांत ने यहीं पे मंथन किया है कि यकीनन यकीनन उनके बेहतर प्रदर्शन में से एक यहीं पे क्या है। तब तक वह जो है वर्ष की उनकी अंतिम रिलीज शिव और यहीं पे शनमुगन की जो है पे थंग पसंदी थी और जिसमें जो है पे प्रशांत को एक गांव के अच्छे व्यक्ति की भूमिका में जो है देखा गया था, एक अच्छी भूमिका में देखा गया था। और फिल्म को जो है आलोचकों से औसत यहीं पे सग्रह और यहीं पे औसत समीक्षा से जो है यहीं पे नीचे खोला गया था। हालांकि सेफी डॉट कॉम ने प्रशांत के वन मैन शो के लिए जो है फिल्म देखने के लिए कहा, क्योंकि वह एक यहीं पे भ्रमित और यहीं पे भ्रमित साजिश वाली फिल्म में जो है एकमात्र सिल्वर लाइनिंग थी। जनवरी 2007 और अप्रैल 2011 के बीच जो है प्रशांत की कोई फिल्म रिलीज नहीं हुई थी, लेकिन इस अवधि के दौरान दो भारतीय यहीं पे विलंबित फिल्म को जो यहीं पे प्रो नारर और यहीं पे शंकर और यहीं पे मम बेटियों के साथ जो है निर्माण में शामिल थे। अभिनेता ने व्यापार के यहीं पे अवसरों में भी निवेश किया। 2008 में टी नगर और यहीं पे चेन्नई में एक 12 मंजिला और यहीं पे ज्वेलरी स्टोर खोला। 2007 की यहीं पे शुरुआत में त्यागराज ने यहीं पे पोनार और यहीं पे शंकर महाकाव्या के अपने यहीं पे रूपांतरण पर जो है एक फिल्म बनाने के इरादे से जो है पे वरु यहीं पे करुणा करुणानिधि से जो है संपर्क किया, जिसे उन्होंने 1970 के दशक के यहीं पे अंत में देखा था। और यहीं पे उतार यहीं पे उतार धड़ ने जो यहीं पे त्याग यहीं पे त्याग यहीं पे त्यागराजन के त्यागराजन के प्रस्ताव को स्वीकार कर दिया। उसके बाद प्रशांत को जो है दोहरी भूमिकाओं में लेने के उनके निर्णय को जो है यहीं पे मंजूरी दे दी। फिल्म का यहीं पे भव्य निर्माण और शूटिंग 3 साल के अधिक यहीं पे समय तक जो है जारी रही थी। और अप्रैल 2011 में फिल्म की नाटकीय रिलीज हुई। द हिंदू के एक यहीं पे समीक्षक ने फिल्म को जो है आकर्षक और यहाँ पे कैनवास के रूप में देखा, जिसमें यहाँ पे भव्य सेट और यहाँ पे स्थानों और यहाँ पे स्मर्थ और यहाँ पे यहाँ पे वेशभूषा और यहाँ पे आकर्षक यहाँ पे कलाकारों की प्रशंसा की गई थी। फिर भी यहाँ पे ध्यान दिया गया कि यह कई यहाँ पे खामियों को यहाँ पे खामियों को नकारने के लिए बहुत छोटा था और हालांकि प्रशांत के यहाँ पे स्टंट करते की सराहना की गई थी और समीक्षा ने और समीक्षकों ने उनके यहीं पे चरित्र दोषों चरित्र दोषों की ओर और यहीं पे और यहीं पे इशारा किया, जैसे कि यहीं पे न्यूनतम और यहीं पे अभिव्यक्तियों जो कि यहीं पे प्रारंभिक दृश्यों में जो है पे यहीं पे मुश्किल से एक यहीं पे मुस्कुराहट थी और उनके द्वारा जो है चित्रित जुड़े पात्रों को भी अलग कर दिया था। उसके बाद यहीं पे समीक्षकों ने उनके चरित्र को दोषी और यहीं पे इशारा किया था, जैसे कि न्यूनतम और यहीं पे अभिव्यक्तियाँ जो कि यहीं पे प्रारंभिक दृश्यों में मुश्किल से एक मुस्कुराहट थी और उनके द्वारा चित्रित जुड़वा पात्रों के बीच जो है अलग अलग जो है लक्षणों की यहीं पे विशेष कमी थी। सितंबर 2008 में त्यागराज ने घोषणा की कि वह अपनी सफल सन उन्नीस सौ तिरासी की सफल सन उन्नीस सौ तिरासी की फिल्म जो है पे मला मलाईयूर और यहीं पे ममबिटिया का जो है पे रीमेक बनाएंगे, जिसमें प्रशांत ने जो है रबीन हुए यहीं पे एस की मुख्य भूमिका निभाई थी। टीम ने 2009 की शुरुआत में जो है पे फिल्मांकन शुरू किया था और प्रशांत ने अपने बाल यहीं पे उगाए और परियोजना के लिए जो है पे वजन भी बढ़ाया था। और टीम ने जो है पे तमिलनाडु, केरल और यहीं पे कर्नाटक के जंगलों में शूटिंग की थी और फिल्म की रिलीज से पहले त्यागराज ने उद्यम की यहीं पे संभावित और यहीं पे अगली करीब पर जो है विचार किया था, यह कहते हुए कि वह जो है दर्शकों की प्रतिक्रियाओं को देखेंगे और बाद में फैसला करेंगे कि यहीं पे फिल्म फिल्म जो है दिसंबर 2011 में मिश्रित समीक्षाओं के लिए खुली। हालांकि प्रशांत ने जो है पे आदि प्रशांत ने जो है आदिवासी व्यक्ति के चित्रण के लिए जो है पे सकारात्मक समीक्षाएं हासिल की थी। द हिंदू की यहीं पे एक और यहीं पे आलोचक ने अभिनेता को पूरी तरह से और यहीं पे नया यहीं पे नायक ने जो है इसे नारा दिया है, यह केवल यहीं पे उचित है और यहीं पे हेमंत और यहीं पे मेहनत को जो है पे पुरस्कार किया जाता है। उसके बाद फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर जो अच्छी शुरुआत की थी, लेकिन यह व्यावसायिक रूप से औसत और यहीं पे व्यवसाय करने के लिए कमज़ोर हो गई थी और अपने बड़े बजट के यहीं पे कारण जो यहीं पे लागत और यहीं पे वसूल करने में विफल रही थी। उसके बाद करियर में जो है यहाँ पे गिरावट 2012 वर्तमान संपादित करे। प्रशांत की नवीनता फिल्म में जो है पे रीमेक और यहाँ पे विस्तृत प्रेस और यहाँ पे विज्ञप्ति और लंबे यहाँ पे समय तक जो है पे उत्पादन में देरी किया था। उसके बाद जो है पर्याय रही थी उन्होंने 2013 के दौरान तेलुगु फिल्म जुलाई 2012 की रीमेक और यहाँ पे सगासम और वे बनाना शुरू किया था, लेकिन फरवरी 2016।
में फिल्म को रिलीज होने में देरी हुई। पूरे प्रोडक्शन के दौरान फिल्म और यहीं पे कलाकारों और यहीं पे क्रूर में जो है कई बदलावों से जो है पे यहीं पे गुजरी और मिश्रित समीक्षकों के साथ जो है खुली एक आलोचकों ने कहा कि प्रशांत काफ़ी उसके बाद प्रशांत के काफ़ी समय बाद जो है स्क्रीन पर जो वापसी करते हुए अपना सर्वश्रेष्ठ देखते हैं, लेकिन हम मदद नहीं कर सकते कि लेकिन यह जो है महसूस करते हैं कि इसके लिए और भी यहीं पे छोटे नायक की यहीं पे आवश्यकता है और जो कि बात फिल्म को जो है यहीं पे सबसे ज़्यादा निराशा करती है और सामग्री के लिए किसी भी यहीं पे भावनाओं के बिना निर्देशित यहीं पे, इसलिए हम यहीं पे अनिश्चित है कि यह हमें जो है फिल्म को यहीं पे गंभीरता से लेने की यहीं पे आवश्यकता है या एक यहीं पे धोखा के रूप में 2014 और यहीं पे 2015 के दौरान जो है उन्होंने हिंदी फिल्म और यहीं पे स्पेशल 2013 के प्र यहीं पे प्रस्तावित रीमेक पर जो है काम किया और कई यहीं पे प्रेस और घोषणाओं के यहीं पे अपडेट और यहीं पे प्रस्तावित जो है कलाकारों के सदस्यों के बावजूद जो है फिल्म को बाद में एक जो है अलग और प्रोडक्शन टीम ने जो है स्थानांतरित जो है कर दिया गया। 2017 की शुरुआत में प्रशांत ने थ्रिलर फिल्म जानी पर जो है काम किया, जो कि हिंदी फिल्म जानी यहीं पे गद्दार 2007 की रीमेक थी और फिल्म दिसंबर 2018 में रिलीज होने से पहले ही आलोचकों से मिली जुली समीक्षा और यहीं पे बॉक्स ऑफिस पर जो है औसत से जो है यहीं पे काम और यहीं पे ओपनिंग के साथ यहीं पे कलाकारों में बदलाव से जो है गुजरी थी। Vinaya Vidheya Rama सन उन्नीस सौ सन 2000 यहीं पे 19 में जो है सहायक यहीं पे भूमिका सहायक भूमिका और यहीं पे माध्यम से तेलुगु फिल्मों में वापसी भी की और सफल रही। फिल्म को जो है नकारात्मक समीक्षाएं मिली और व्यावसायिक रूप से जो है खराब प्रदर्शन भी हुआ था। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं बीबीआर मूवी को और भी हम बातें करें स्टार कास्ट के बारे में। इसकी अंतिम बातों को हम बतला रहे हैं। दोस्तों कुछ मिनट के बाद इस वीडियो को हम खत्म कर देंगे, तो चलिए इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और इसकी अंतिम बातों को हम जानते हैं। फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैंने इस मूवी को फुल रिव्यू कर दिया है vinaya vidheya rama फिल्म को। दोस्तों इस फिल्म को 2019 में रिलीज़ किया गया था। साथ ही आज के इस वीडियो में मैंने इस फिल्म के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। दोस्तों आज के वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। दोस्तों अब इसकी आखिरी बातों को बतला के हम आप लोगों से इस वीडियो से विदा ले लेंगे। इस फिल्म को डायरेक्ट किए हैं पे बोयापति श्रीनू सर ने और इस फिल्म को प्रोड्यूस किए हुए पे डीवीवी दानय्या सर ने। इस फिल्म में Ram Charan sir, Vivek Oberoi and Kiara Advani जो है नजर आई हुई है। ग्यारह जनवरी 2019 को ये मूवी रिलीज किया गया था और इस मूवी को जो है यहीं पे कई अलग अलग भाषाओं में भी रिलीज किया गया था। इस मूवी का ओरिजिनल भाषा जो है तेलुगु है, लेकिन इसको कर्नाटक और यहीं पे मलयालम और हिंदी भाषाओं में भी इस मूवी को रिलीज किया गया था। इस मूवी को 70 करोड़ के बजट में बनाया गया था और इस मूवी ने दुनिया भर में पंचानवे करोड़ का इनकम जो है किया हुआ है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने इस मूवी की हर एक इन्फॉर्मेशन आप लोगों को जो है दिया हुआ है।
Vinaya Vidheya Rama एक 2019 की भारतीय तेलुगु भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसे यहीं पे बोयापति श्रीनु द्वारा जो है लिखित और निर्देशित किया गया है। उसके बाद यहीं पे डीवीवी दानिया सर ने इस फिल्म को प्रोड्यूस किए हुए हैं और फिल्म में यहीं पे Ram Charan सर, विवेक ओबेरॉय और कियारा आडवाणी जो है नजर आई हुई हैं। संगीत देवी श्री प्रसाद ने दिया है और फिल्म एक यहीं पे युवक और यहीं पे कोनिडेला राम के यहीं पे इर्द गिर्द घूमती है, जो कि अपने प्रियंका को की यहीं पे जी को जो यहीं पे खतरा में होने के बाद एक यहीं पे तानाशाह को नष्ट करने के लिए यहीं पे निकल पड़ते हैं। यह फिल्म 11 जनवरी 2019 को रिलीज हुई थी और बॉक्स ऑफिस पर यहीं पे असफल रही थी। दोस्तों ये मूवी जो है हिट नहीं हो पाया था क्योंकि इस फिल्म में जो है इसकी कहानी जो है ठीक ठाक है, लेकिन इसका जो है रिव्यू रेटिंग काफ़ी कम है। द हिंदू की यहीं पे संगीता देवी और इंदू ने यहीं पे लिखा है कि vinaya vidheya rama एक अनूठी फिल्म है जिसे देखने की ज़रूरत है और विशेष रूप से इच्छुक यहीं पे पटकथा लेखकों और निर्देशकों को यह जो है जानने के लिए फिल्म के कैसे नहीं और यहीं पे लिखा हुआ है कैसे नहीं बनाया गया है। और पांच सितारे में से पांच सितारे बताते हैं कि यहीं पे बोयापति एक कहानीकारी के रूप में खुद की एक यहीं पे फी की छाया बन जाते हैं। vinaya vidheya rama के साथ जो यहीं पे यहीं पे समस्याएं यहीं पे समस्या देता है और यहीं पे कुरक यहीं पे कारक नहीं है और बल्कि यह यहीं पे तथ्य है कि फिल्म निर्माता दर्शकों और यहीं पे सिनेमा इस स्वतंत्रता को यहीं पे हल्के में लेता है। इंडिया टुडे ने दिया है कि इसको जो है फाइव में से टू स्टार दिए हैं और बताते हैं कि vinaya vidheya rama की एक यहीं पे भावनापूर्ण कहानी है। दोस्तों इस मूवी से जुड़ी हर एक इन्फॉर्मेशन मैंने आपको इस वीडियो में दिया है। दोस्तों आप लोगों का बहुत सारा कमेंट आता है कि मैं जो है इस चैनल पे मूवीज़ को अपलोड क्यों नहीं करता हूं। दोस्तों मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पे किसी भी कॉपीराइटेड मूवी का इस्तेमाल नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पे कॉपीराइट स्ट्राइक का खतरा है। दोस्तों मुझे अपने इस चैनल से बहुत ज़्यादा प्यार है और मैं इस पे जो है काफ़ी लंबा समय तक जो है काम करना चाहता हूँ। दोस्तों आप लोग को हर एक, एक दिन के बाद जो है इस चैनल पर वीडियो देखने को मिलता है, इससे आप लोगों को पता चल जा रहा होगा कि मैं जो है कितना ज़्यादा मेहनत करता हूँ। दो घंटे का सबसे पहले वीडियो बनाता हूँ, इसमें जो है काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन ऐड करता हूँ, उसके बाद जो है आप लोग इस वीडियो पे क्लिक करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में आप लोग काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देखने को मिलता है। अगर आप vinaya vidheya rama movie को देखना चाहते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं, इस फिल्म का लिंक जो है आपको ऑफिशियली मैं दे दूंगा। सो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, इन चैनल को नए हैं तो चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। ओके, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए till N C you soon.